ये जो भी लेक्चर्स हैं ये हमारे रिकॉर्डेड लेक्चर्स होंगे जो आपको हमारे BHAGAT TECHNO के ऐप पे मिल जाएगा। यदि आप चाहें तो हमारे BHAGAT TECHNO का ऐप हमारे वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। Tender solution dot co dot in हमारा ये वेबसाइट है और यहाँ पे यदि जाते हैं तो डाउनलोड BHAGAT TECHNO app बोल के मिलता है, तो यहाँ से आप क्लिक करके आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारे हैं। आप आगे जाके तो जो भी लेक्चर्स होंगे आज के बाद, मतलब आज से और हम लोग जो भी सात दिन आठ दिन हमारे लेक्चर होंगे, ये पूरे लेक्चर्स के वीडियो आपको हमारे एप्लीकेशन पे ही मिलेगा। ट्रेनिंग के दौरान या ट्रेनिंग के बाद हमारे आपको जो भी प्रॉब्लम्स होंगे उसके सपोर्ट सिस्टम रहेंगे। सपोर्ट्स के लिए सबसे पहला जिसके साथ आपका कंसर्न पर्सन है आप उनको कांटेक्ट करेंगे। जैसे जीएम पे कोई अपडेट आते हैं या काम करते करते आपको कोई प्रॉब्लम आता है तो आपको उसके रिगार्डिंग जो सपोर्ट सिस्टम रहेगा उसके रिगार्डिंग हम बात कर रहे हैं। तो आपका जो कंसर्न पर्सन है जिनसे हम आपकी बात हो रही है वो आपका पहला कंसर्न पर्सन होगा। उसके बाद भी आपके यदि प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं होते तो यहाँ पे नीचे हमारे नंबर्स हैं हमारे टीम के, यहाँ से आप यदि आते हैं फील फ्री टू कॉन्टैक्ट, यहाँ से आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ठीक है, मेरा नाम आदित्य पंडित है, मैं अपना नंबर आपको बाद में शेयर कर दूँगा, आप हमें भी पूरे कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप में मैसेज डाल सकते हैं। तो यहाँ से आपको सपोर्ट के बाद, यदि आपके ट्रेनिंग के बाद आपको कोई प्रॉब्लम होता है तो यहाँ से सपोर्ट का सिस्टम चालू रहेगा। ट्रेनिंग के दौरान आज का लेक्चर में तो कोई डाउट्स नहीं रहेंगे, पर कल से लेक्चर्स में पर डे छः बजे से जो लेक्चर चालू होगा इसके बाद हमारे पहले डाउट के सेशन होंगे कि कल के लेक्चर में आपको कुछ प्रॉब्लम आ रहा होगा काम करते करते, तो पहले हम लोग उसके ऊपर काम करेंगे, वो आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, उसके बाद ही हम लोग नया लेक्चर को चालू करेंगे। ठीक है, और ट्रेनिंग के बाद आप हमारे सर्टिफिकेट यहाँ से डाउनलोड कर पाएँगे। और सर्टिफिकेट के लिए यदि आपको कुछ रहा तो आप यहाँ पे मैडम का नंबर है, आप मैडम से कांटेक्ट करेंगे। यहाँ पे कुछ स्टडी मटेरियल है जो आप स्टडी मटेरियल भी देख सकते हैं, जैसे बीड के रिगार्डिंग डॉक्यूमेंट्स हैं, ओईएम पैनल, यदि आप मैन्युफैक्चरर हो तो ओईएम पैनल उसके रिगार्डिंग डॉक्यूमेंट्स हैं, जीएम के ट्रांजैक्शन चार्जेस के रिगार्डिंग कुछ हम लोगों ने तीन ब्लॉग्स बनाए जिसको भी आप पढ़ सकते हैं। बोलिए, यदि आपको हमारे सिलेबस देखना है तो gem portal training है, यहाँ से आप हमारे पूरे सिलेबस को देख सकते हैं कि हम सिलेबस में क्या-क्या कवर करेंगे। नीचे देखेंगे तो यहाँ से आपको पूरा सिलेबस मिल जाएगा, जैसे rules and regulations, seller registration, profile update, caution money और my account. ये हमारे लेक्चर्स का पहला पार्ट होगा। दूसरे पार्ट में डायरेक्ट परचेज, मैं सॉरी डायरेक्ट परचेज बोल रहा हूँ, प्रोडक्ट का पेयर कैटलॉग को बनाना, जिसमें पहला है पेयर, दूसरा है प्रोडक्ट क्लोन करना और नया, और सर्विस के कैटलॉग। ये प्रोडक्ट या सर्विसेज लिस्टिंग करने के तरीके हैं जिसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे।
उसके बाद रीसेलर पैनल जो Q2 के कैटेगरी के लिए यूज होता है वो क्या है, उसको कैसे यूज करते हैं। OEM पैनल, यदि आप एज ए मैन्युफैक्चरर हो तो आपको OEM पैनल कैसे लेना है। ब्रांड अप्रूवल, आप अपना छोड़ के दूसरे का भी ब्रांड अप्रूवल करा सकते हैं। ये ट्रेडमार्क के लिए होता है, यदि आपके पास ट्रेडमार्क है किसी भी कंपनी का तो उनका ब्रांड अप्रूवल करा सकते हैं, या OEM है तो उनका भी ब्रांड अप्रूवल कैसे कराना है, वो ब्रांड जेम पे कैसे लाना है उसके रिगार्डिंग। और फिर यहाँ से हमारा आ जाता है टेंडर के रिगार्डिंग। टेंडर सर्च करना, टेंडर को स्टडी करना, डॉक्यूमेंट्स प्रिपरेशन करना, जिसमें make in India, Udyam, ATC, past performance, schedule bid और भी अलग-अलग टाइप के हम लोग बीड्स के बारे में यहाँ पे डिस्कशन करते हैं। Custom bid, type of bids जैसे service bid, PSC bid, BOQ bid, custom bid, product bid, service bid and RA, इसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। और हर एक बीड में पार्टिसिपेशन करना, जितने भी टाइप के बीड्स हैं सब बीड को पार्टिसिपेट करना, ये सभी चीजें हम लोग आगे के क्लास में देखेंगे। इसके बाद हम लोग बायर के लेक्चर में आएँगे। बायर के लेक्चर में डायरेक्ट परचेज करना, जिसकी लिमिट अभी फिफ्टी थाउजेंड है, फिफ्टी थाउजेंड से नीचे का purchase, L one purchase with comparison जिसकी लिमिट अभी टेन लाख है। हर टाइप के बीड को तैयार करना, मतलब आप बीड बनाना सीखेंगे बायर के आईडी में। इनवॉइस अपलोड करना, यदि आपको कोई ऑर्डर मिलता है तो सेलर के अकाउंट में इनवॉइस कैसे बनाते हैं। बायर के आईडी में सीआरएसी जनरेट करना और बायर का रजिस्ट्रेशन, ठीक है। उसके बाद के लेक्चर में एक पुश बटन प्रोक्योरमेंट होता है, उसके बारे में एक थोड़ा सा नॉलेज देखेंगे। बायर का डैशबोर्ड, गवर्नमेंट के ईमेल आईडी के बारे में जानना और आपके कोई डाउट्स, ईमेल आईडी ओपन करना, ईमेल आईडी के बारे में डिस्कशन करना, ये सब चीजें हमारे सेशन में कवर होगा। बोलिए, किसी को कोई डाउट्स है यहाँ तक में, कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं। ये पूरे क्लास के दौरान किसी को कोई डाउट्स है, कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं।
सर सर्विसेज में अ, कितने तक का एल वन डायरेक्ट है सर?
सेम दस लाख, डायरेक्ट परचेज पचास हजार, एल वन दस लाख, चाहे वो प्रोडक्ट हो या सर्विसेज हो। प्रोडक्ट में किसी किसी का एल वन नहीं बनता है, जैसे कि ई रिक्शा, पैडल रिक्शा, ये सब चीजों का एल वन नहीं होता है। सर्विसेज में बहुत सारे कैटेगरी हैं जिसमें डायरेक्ट परचेज अलाउड नहीं है, बाकी मैक्सिमम कैटेगरीज में ये आपको मिलेगा। तो किसमें अलाउड नहीं है वो हम लोग बाद में हम लोग डिस्कशन करेंगे उसके ऊपर।
हाँ sir, how to download GeM portal?
डाउनलोड मतलब समझा नहीं मैडम।
ये हमें अ, सर जेम पे वर्किंग करने के लिए इसका पोर्टल वगैरह कुछ डाउनलोड करना पड़ता होगा, कुछ लॉग?
नहीं नहीं, कोई बात नहीं मैडम, कुछ भी डाउनलोड करना है, इनका ये वेबसाइट है GeM dot G O V dot in. यदि आप ये डायरेक्ट आप टाइप कर देंगे तो भी आपको वहाँ पे मिल जाएगा।
ओके।
जो मैं आपको चैट बॉक्स में चाहे तो लिंक भेज देता हूँ, वो मिल जाएगा, है ना।
ओके। Okay sir.
बोलिए, किसी को और कोई डाउट्स है? किसी को कुछ पूछना है?
सर्विसेज एल वन करना हम सर इस क्लास में सीखेंगे।
हाँ सीखेंगे, जो सिलेबस में मेंशन नहीं था, पर सर्विस में भी डायरेक्ट परचेज एल वन दोनों सीखेंगे। और सर्विसेज में आपको गारंटेड है कि आपको सर्विसेज में आपका एल वन होगा ही होगा, ये गारंटी है, चाहे वो कोई भी रेट में क्यों ना हो। आप जिस रेट में बोलेंगे उस रेट में आपका सर्विसेज में एल वन बनेगा।
Okay sir.
यस। चंदन मिश्रा, आप दो डिवाइस से कनेक्ट हैं, प्लीज एक डिवाइस आप निकाल दीजिए, मैं आपको फिलहाल तो एक डिवाइस निकाल रहा हूँ। बोलिए, और कोई किसी को कुछ पूछना है यहाँ तक में? ठीक है, तो चलिए फिर हम रजिस्ट्रेशन का क्लास, सबसे पहला रजिस्ट्रेशन है जेम का, वो क्लास चालू करते हैं। देखिए जेम पे रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं और रजिस्ट्रेशन को लगने वाले मैंडेटरी क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको मैंडेटरी रहेगा। क्या लगता है जेम पे आपको रजिस्ट्रेशन करने के लिए मैंडेटरी क्या-क्या है? यदि मेरी कंपनी प्रोप्राइटरशिप है, प्रोप्राइटरशिप मतलब कैसी कंपनी को प्रोप्राइटर बोलते हैं? कैसा कंपनी है जिसको हम लोग प्रोप्राइटर बोलते हैं?
Single owned company.
Single owner की कंपनी है ना, ऐसे कंपनी जिसमें ओनर सिंगल हो, सिंगल ओनर कंपनी जिसमें ओनर वन हो, एक ओनर ही हो, ऐसे कंपनी को और एक रहता है जिसको एच यू एफ भी बोलते हैं। तो चलिए हम लोग प्रोप्राइटर, जनरली प्रोप्राइटरशिप कंपनी ऐसे ही रहती है, ज्यादातर हम लोग प्रोप्राइटरशिप कंपनी सिंगल ओनर के बेस पे जाने जाते हैं। तो ऐसा यदि कोई कंपनी प्रोप्राइटरशिप है और आप लोग मैक्सिमम प्रोप्राइटरशिप हो, इसलिए हम लोग एग्जांपल इसका ही ले रहे हैं कि ऐसे यदि हम कोई प्रोप्राइटरशिप कंपनी को जेम पे रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो हमारे लिए मैंडेटरी जो लगेगा ही लगेगा, ये डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या है। ठीक है, पैन कार्ड लगेगा, मोबाइल नंबर लगेगा, ईमेल आईडी लगेगा, फोर्थ कंपनी का नाम लगेगा कि आपका कंपनी का नाम क्या है। तो आप आपका नाम भी कंपनी का नाम डाल सकते हैं। यदि आपने कंपनी का नाम नहीं सोचा है तो आप आपका नाम ही कंपनी का नाम रख सकते हैं। जैसे आपका अक्षय कुमार है, है ना, तो अक्षय कुमार सर, यदि आप अपना, यदि आपके कोई कंपनी का नाम नहीं है तो आप अपना नाम, कंपनी का नाम भी अक्षय कुमार।
पर मेरा नाम जैसे आदित्य पंडित है, तो मैं आप चाहो तो कंपनी मेरे BHAGAT TECHNO के नाम से डॉक्यूमेंट्स है तो मैं BHAGAT TECHNO रखूंगा कंपनी का नाम। यदि नहीं है तो मैं आदित्य पंडित के नाम से भी अपना कंपनी खोल सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यदि आपने कोई कंपनी का नाम सोचा है या उसके रिलेवेंट कोई डॉक्यूमेंट्स है तो कंपनी का नाम वो डालेंगे, अदरवाइज कंपनी का नाम में आप आपका नाम भी रख सकते हैं। कंपनी का नाम जो रखेंगे बाद में इसको बदल नहीं सकते, सिर्फ इतना ही कंडीशन है। कंपनी का नाम बाद में कभी भी आप बदल नहीं सकते। तो कंपनी का नाम और एड्रेस, आपका कंपनी जो भी है उसका एड्रेस क्या है और आपके बैंक अकाउंट होने चाहिए। जो भी आपका होगा बैंक अकाउंट किसके नाम का, कंपनी के नाम का। इतने सारे डॉक्यूमेंट्स आपके लिए मैंडेटरी है। तो इतने सारे यदि आपके पास डॉक्यूमेंट्स है तो आप GEM पे अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ये आपके लिए डॉक्यूमेंट्स जो है GEM के लिए मैंडेटरी है, मतलब लगेगा ही लगेगा। तो ऐसा मुझे नहीं लगता कि कोई भी ऐसे पर्सन है जिनके पास ये रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स नहीं है। ये रिलेवेंट डॉक्यूमेंट शायद कोई होगा जिनके पास ये डॉक्यूमेंट्स नहीं है। क्लियर है? कोई डाउट्स है किसी को?
सर इसमें सी, ये जीएसटी नंबर वगैरह की कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती?
मैंडेटरी नहीं है, ऑप्शनल है, है तो भी चलेगा, नहीं है तो भी चलेगा। अभी हम लोग ऑप्शनल लिस्ट में आएंगे थोड़ी देर बाद।
Sir sir PAN card company के नाम का पैन कार्ड चाहिए, खुद का पैन कार्ड चाहिए?
आ, सर प्रोप्राइटरशिप है तो पर्सनल पैन कार्ड होता है, कंपनी का नाम का होगा तो फिर कंपनी का नाम हो जाएगा, फिर वो कंपनी प्रोप्राइटरशिप नहीं रहेगी, है ना।
Okay sir.
अगर सर सपोज जीएसटी वाला मैं जीएसटी वाला नहीं कर रहा तो इसमें कुछ ऐसा भी है कि मैं एक लिमिटेड अमाउंट के ही टेंडर।
अभी आगे उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। अभी फिलहाल हम लोग देख रहे हैं कि मैंडेटरी क्या क्या चीजें है, इससे आपका GEM में अकाउंट ओपन हो सकता
अच्छा।
सर प्रोप्राइटरशिप और प्राइवेट लिमिटेड कंपनी होगा तो इस केसेस में डॉक्यूमेंट्स सेम
है। हम्म, थोड़े बदल जाएंगे। हाँ, यदि आपकी कंपनी अभी समझते हैं कि आपकी प्रोप्राइटरशिप नहीं है, कंपनी प्राइवेट लिमिटेड या लिमिटेड है, तो फिर क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपके लिए हो जाएगा। तो आपके डॉक्यूमेंट्स थोड़े बदल जाएंगे, ज्यादा कुछ नहीं। ये सब तो लगेगा ही लगेगा। अब यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट्स नए आ जाएंगे, जैसे कि कंपनी का पेन। अब हम लोग यहाँ पे पैन कार्ड किसका ले रहे थे, जो ओनर है उनका खुद का। अब यहाँ पे कंपनी का पैन कार्ड, ये लगेगा पहला। दूसरा और क्या लगेगा? सीआईएन नंबर होता है, कंपनी का information number, CIN number, DIN number, जितने भी डायरेक्टर है सबका डीआईएन नंबर, और कोई भी एक ओनर जिनका पैन कार्ड, जो कंपनी में जितने भी डायरेक्टर होंगे उसमें से किसी एक का पैन कार्ड, ये तो लगेगा ही लगेगा, और ये भी लगेगा। इतने चीजें फिर आपके लिए मैंडेटरी हो जाएगा। ये प्राइवेट लिमिटेड और लिमिटेड कंपनी में ये इंफॉर्मेशन एक्स्ट्रा हो जाएगा। बोलिए, कोई डाउट से किसी को?
No sir.
चलिए तो आते हैं और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स मांग सकता है। ये तो मैंडेटरी लगेगा ही लगेगा। ऑप्शनल में क्या-क्या है? ऑप्शनल में पहला है जीएसटी, ये है पहला नंबर पे। क्या है आपका? जीएसटी का सर्टिफिकेट। इनकेस आपके पास जीएसटी सर्टिफिकेट नहीं है तो ऐसा नहीं कि आप जेम पे काम नहीं कर सकते, जेम पे काम कर सकते हो, पर लिमिटेशन के साथ। कुछ लिमिटेशन रहेगा आपके लिए। वो लिमिटेशन क्या रहेगा? लिमिटेशन रहेगा कि आपके लिए ईयरली एक साल में आप 40 लाख तक ही बिजनेस कर सकते हो। कितना बिजनेस कर सकते हो? लेस देन और इक्वल टू 40 लाख। यदि आपके पास जीएसटी नहीं है तो आप 40 लाख तक का बिजनेस कर सकते हो, 40 लाख के ऊपर बिजनेस नहीं कर पाओगे एक फाइनेंशियल ईयर में। ये कौन सा फाइनेंशियल ईयर में? क्लियर है? यदि आपके पास जीएसटी नहीं है तो एक साल में जेम पे आप 40 लाख का ऑर्डर ले सकते हो, चाहे वो प्रोडक्ट हो या सर्विसेज हो, उसके ऊपर का ऑर्डर विदाउट जीएसटी नहीं ले पाएँगे। दूसरा आईटीआर, जिसको हम लोग जेम पे टैक्स असेसमेंट बोलते हैं। जेम पे इसका नाम क्या है? Tax assessment. Tax assessment क्या होगा? आईटीआर कब मैंडेटरी होगा? यहाँ पे आपसे एक इंफॉर्मेशन के तौर पे पूछा जाता है, वो क्या है? जैसे बैंक, यहाँ पे कंपनी का नाम पूछा जाता है ना, ऐसे यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कि कंपनी का डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन कब है, मतलब कंपनी चालू होने का डेट कब है। डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन मतलब कंपनी चालू होने का डेट। तो कंपनी चालू होने के डेट से, डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन से 24 मंथ, यदि डेट आज का है टुडे, तो आज से 24 मंथ तक जो भी डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन आप डालेंगे यहां से 24 मंथ।
डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन से 24 मंथ तक आप विदाउट आईटीआर सब कुछ काम कर पाएंगे। आपको कोई भी डॉक्यूमेंट्स की जरूरत नहीं है, आप सभी काम कर पाएंगे 24 मंथ तक। 24 मंथ के बाद भी यदि आपने आईटीआर अपडेट नहीं किया तो जेम पे आपको जनरली दो तरीके से ऑर्डर मिलता है, तीन तरीके से। क्या क्या ऑर्डर मिलने के आपको जेम पे तीन तरीके हैं। एक है डायरेक्ट परचेज जिसकी लिमिट 50,000, एल वन परचेज जिसकी लिमिट 10 लाख, और बिड जिसकी कोई लिमिट नहीं है, इसकी क्या है, नो लिमिट। टेंडर निकलेगा, डायरेक्ट एल वन की लिमिट है 10 लाख और इसकी है अभी 50,000, 50 के, ये इसकी लिमिट है। ठीक है, तो तीन तरीके से जनरली आपको ऑर्डर मिल सकता है। तो इसमें क्या होगा आपको, यदि आपने 24 मंथ के बाद भी आईटीआर अपडेट नहीं किया तो आपका अकाउंट बंद नहीं हो जाएगा या फिर आपको काम मिलना नहीं बंद हो जाएगा, फिर भी आपको काम मिलेगा। सिर्फ किसमें मिलेगा, ये दोनों प्रोसेस में मिलेगा। इसमें आपको काम मिल सकता है, ये दो प्रोसेस से आपको काम फिर भी मिलता रहेगा। आपके लिए जो बीड का ऑप्शन है वो बंद हो जाएगा। 24 मंथ के बाद भी, आफ्टर 24 मंथ भी आपने अपना आईटीआर अपडेट नहीं किया तो आप बीड में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे, पर डायरेक्ट परचेज का काम फिर भी कर पाएंगे विदाउट आईटीआर अपडेट करके भी। और 24 मंथ तक यदि आपने जो डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन डाला है वहां से यदि 24 मंथ तक आपने अपना आईटीआर अपडेट नहीं भी किया तब भी आप सब में काम कर पाएंगे। क्लियर है? किसी को कोई डाउट्स है यहां तक में आईटीआर वाले पार्ट पे?
सर एक, एक बार जरा उसको रिपीट कर दीजिए इसको।
कौन सा?
ये अ, अगर ट्वेंटी फोर मंथ में आईटीआर नहीं अपडेट करते हैं तो।
24 में आईटीआर अपडेट नहीं करते हैं तो डायरेक्ट परचेज से आपको ऑर्डर मिलेगा, बीड से आपको ऑर्डर नहीं मिलेगा। मतलब बीड में आप पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे 24 मंथ के बाद।
ठीक है।
राघव सर।
और नवीन सर आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज बोर्ड पे कुछ मत लिखिए, आप बोर्ड पे बहुत स्क्रैच कर रहे हैं। राघव सर प्लीज बोलिए।
सर ये डायरेक्ट परचेज फिफ्टी के क्या है?
पचास हजार तक का इसका लिमिट है, मतलब जैसे अमेजन और फ्लिपकार्ट में कुछ खरीदते हो ना आप, याद है खरीदते हो ना कि नहीं कभी ना कभी?
हाँ जी हाँ जी हाँ जी। हाँ जी हाँ जी।
कैसे खरीदते हो? आपको प्रोडक्ट कोई ऑर्डर पसंद आया, आपने डायरेक्ट पसंद आया ऑर्डर कर दिया,
हम्म हम्म,
ऐसा ही बायर आपको ऑर्डर दे सकता है, जिसको हम लोग डायरेक्ट परचेज बोलते हैं, पर वो पचास हजार से ऊपर का सामान का ऑर्डर आपको नहीं दे सकता।
अच्छा, मतलब जो मेरे कैटलॉग में दव- होगा उसमें पचास हजार का वो ऑर्डर डायरेक्ट दे सकता है।
होगा डायरेक्ट दे सकता है, ऑर्डर वैल्यू पचास हजार।
ओके साहब, ओके ठीक है सर, thank you.
बिल्कुल अमेजन की तरह, जैसे आप अमेजन में खरीदते हो वैसा ही आपको बायर आपको ऑर्डर देगा, मतलब बायर वैसा खरीद पाएगा अमेजन फ्लिपकार्ट की तरह, है ना।
जी साहब जी।
बोलिए सर, और किसी को कोई डाउट है यहाँ तक में? ठीक है, तो ये हो गया सेकंड पार्ट अपना। ये दोनों हमारे लिए ऑप्शनल कब होगा और मैंडेटरी कब होगा ये आपको पता चल गया दो में। तीसरा, तीसरे पॉइंट पे आते हैं। थर्ड और फोर्थ पॉइंट दोनों एक साथ हम लोग लिख देते हैं। क्या है? उद्यम, जिसको हम लोग आजकल एमएसई भी बोलते हैं, उद्यम या एमएसई, माइक्रो स्मॉल एंटरप्राइजेस। पहले इसको एमएसएमई बोलते थे, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस। अब मीडियम को निकाल दिया गया, अब सिर्फ माइक्रो और स्मॉल वाले ही होंगे। एंड स्टार्टअप, स्टार्टअप इंडिया, ये भी आपके लिए ऑप्शनल है दोनों। ये यदि आपके पास है तो इसके बेनिफिट्स मिलेंगे, यदि आपके पास ये सब में कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो इसके बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे। तो क्या-क्या बेनिफिट्स होता है? जैसे कॉजन मनी में छूट मिलता है। यदि आप लोग नए हैं तो उनको नहीं पता चलेगा, पर पुराने लोग हैं उनको पता होगा कॉजन मनी क्या होता है। जेम पे रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपको एक पांच हजार रुपया कम से कम डिपॉजिट के तौर पे रखना पड़ता है, उसमें आपको छूट मिल सकता है। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि मिलेगा ही मिलेगा, मिल सकता है यदि आपके पास उद्यम का सर्टिफिकेट है तो। स्टार्टअप को इसका कोई बेनिफिट नहीं मिलता, पर उद्यम वाले को मिलता है। सेकंड, और क्या बेनिफिट मिल सकता है? ये हो गया पहला पॉइंट। दूसरा, टर्नओवर एंड एक्सपीरियंस में, में आपको छूट मिल सकता है। मतलब कोई भी टेंडर निकला है तो उसमें विदाउट टर्नओवर, मतलब आपके पास आईटीआर नहीं है और एक्सपीरियंस भी नहीं है, तो विदाउट टर्नओवर और विदाउट एक्सपीरियंस भी आप वो टेंडर भर पाओगे।
ऐसा नहीं कि हर टेंडर में भर पाओगे, ऐसे टेंडर के कुछ नॉर्म्स होंगे जहां पे इसका बेनिफिट उठा सकते हो। ये दोनों के लिए टेंडर में ऐसे क्लॉज लिखे हुए होंगे तो, पर इसका बेनिफिट मिल सकता है। थर्ड, ईएमडी में एग्जम्पशन मिल सकता है। ईएमडी क्या होता है? टेंडर भरते वक्त आपको कुछ अमाउंट डिपॉजिट के तौर पे रखना पड़ता है बायर के पास, तो वो जो डिपॉजिट का पैसा है वो आपको बिना भरे भी टेंडर में आप पार्टिसिपेट कर पाओगे। एएमडी मतलब अर्नेस्ट मनी डिपॉजिट बोलते हैं। ये डिपॉजिट अमाउंट है, ऐसे भी आपको रिफंड मिलता है, <clears throat> पर आपको ये डिपॉजिट करने की भी जरूरत नहीं, तो आपको ये रिफंड मिल सकता है ईएमडी। और भी कुछ बेनिफिट्स है, जैसे कि L one plus fifteen percent का बेनिफिट मिलता है, जो हम लोग आगे के क्ला, क्लास में जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे तब इसके क्लॉजेस एक एक करके आपको क्लियर होता जाएगा। फिलहाल बेसिक लेवल पे हम आपको समझा रहे हैं। तो ये यदि आपके पास रहा उद्यम और स्टार्टअप तो इसके बेनिफिट मिलेंगे, नहीं रहा तो उसके बेनिफिट्स आपको नहीं मिलेंगे। क्लियर है? और कोई डाउट है किसी को यहां तक में?
आदित्य सर।
हाँ बोलिए।
राइस बोल रहा हूँ सर।
हाँ बोलिए।
अ, सर क्या ये ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर ये हम लोग बदल सकते हैं कभी बाद में, या ये मैंडेटरी वो रहेगा हमेशा एक ही दिया जाएगा?
हाँ नहीं, ये हमेशा रहेगा। यदि आप यहाँ पर भी कुछ क्लॉज होंगे जो मैं आगे बताऊंगा, कुछ जगह पे ईमेल मोबाइल नंबर बदल पाएंगे, ईमेल आईडी तो हमेशा बदल पाएंगे, मोबाइल नंबर आप बदल भी सकते हैं और नहीं भी बदल सकते हैं। कुछ क्लॉजेस इसमें भी रूल्स होंगे जो आगे आगे क्लास में धीरे धीरे कवर करेंगे।
Okay sir, thank you.
हाँ बोलिए।
हेलो।
बोलिए।
आ, सर एक बार डायरेक्ट परचेस वाला एक बार फिर से बता सकते हैं? एक्चुअली मैं लेट ज्वाइन किया था।
डायरेक्ट परचेस अभी यहाँ पे यदि अपना आईटीआर अपडेट नहीं किया तो आपको डायरेक्ट परचेस से फिर भी ऑर्डर मिल सकता है, ये हम लोग बता
हाँ हाँ। ओके। एंड टैक्स असेसमेंट में अगर आईटीआर हमने फिलअप नहीं करते हैं तो भी?
तो भी हाँ।
अच्छा।
बोलिए सर, और कोई डाउट है किसी को यहाँ तक में?
हाँ सर।
बोलिए विजय सर।
सर ये जो ईएमडी अमाउंट है ये कितने रुपीस के ऊपर जमा करना होता है सर?
हाँ, वो आपको टेंडर में लिखा रहेगा और क्लॉजेस जो हम लोग आगे देखो, ये सब हम कोई डिटेल्स में डिस्कशन नहीं कर रहे हैं, हम डिटेल्स में टेंडर में डिस्कशन करेंगे।
ఎనిమిది నలభై తొమ్మిది నలభై.
अभी इसका हमारा एक बेसिक पार्ट है, हम लोग यहाँ रजिस्ट्रेशन सीख रहे हैं, तो रजिस्ट्रेशन में क्या-क्या पॉइंट आएगा उस पॉइंट को हम लोग टच कर रहे हैं। डिटेल्स में हम पढ़ाने जाएंगे तो फिर हम मुझे टेंडर में एंट्री मारना पड़ेगा, तो हम लोग जब टेंडर पढ़ाएंगे तब इसके बारे में ये सब पॉइंट के बारे में डिटेल्स में पढ़ेंगे। जहां जिसके डिटेल्स की जरूरत होगी वहां पे उसके बारे में डिटेल्स में हम लोग डिस्कशन करेंगे। बोलिए, किसी को और कुछ डाउट्स है?
जी सर।
हाँ बोलिए।
सर ये बोल रहा हूँ आईटीआर का जो डिटेल डालना रहता है वो कितने साल का डालना है हमें?
एक साल का मैंडेटरी।
तो सर जैसे अभी मैंने एक साल का एक बार डाल के चेक किया था, तो पर उसमें वो बताता है कि ये अ, ये रिकॉर्ड ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है।
हाँ नहीं सर, कुछ आप गलत है, अलग होंगे, आप अलग चीजें पूछ रहे हैं, यहाँ पे कुछ अलग है, इसके साथ उनका कोई रिलेवेंट नहीं है।
नहीं, जैसे वो आईटीआर का जब डिटेल डालते हैं ना अपन सर।
चलेगा, हम टैक्स असेसमेंट जब हम लोग हम लोग वहाँ पे फॉर्म फिलअप करेंगे, डिटेल्स आएगा, तो आप चाहे तो आप मुझे उसका स्क्रीनशॉट भेजेंगे तो हम लोग उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे।
ठीक है।
बोलिए अभी नेक्स्ट और किसी का कोई डाउट्स है?
सर मेरा एक डाउट है।
हाँ
जेम पे रजिस्टर्ड होने के लिए सिर्फ नाम और पैन कार्ड ही चाहिए मुझे, मतलब मैं अगर
बस ये आपके पास मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स है, देखो कितने छोटे हैं, जो आपके पास सबके पास अवेलेबल है, इतना ही।
कंपनी नाम की जगह कुछ भी लिख सकते हैं, अपना नाम या कुछ भी।
आपका खुद का नाम, उस नाम से बैंक अकाउंट होना चाहिए, कंपनी के नाम का बैंक अकाउंट होना चाहिए। यदि आपका नाम डालेंगे तो आपके नाम का बैंक अकाउंट होगा, तो आपको बैंक अकाउंट खोलने की जरूरत नहीं है। यदि कंपनी के नाम में आपने, जैसे अक्षय कुमार, अक्षय सर है, तो अक्षय इंटरप्राइजेस बोल के आपने एक कंपनी खोला, तो फिर आपका अक्षय इंटरप्राइजेस के नाम से एक बैंक अकाउंट होना चाहिए। और अक्षय कुमार बोल के ही डाला तो वो तो ऑलरेडी आपके नाम से है बैंक अकाउंट, तो आपको कोई प्रॉब्लम ही नहीं, आपको नया बैंक अकाउंट खोलने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी।
ओके सर।
समझ में आया?
हाँ जी सर।
सर इसमें पर्सनल अकाउंट रहेगा तो भी चलेगा ना?
हाँ।
अगर मैं पर्सनल नाम से रख
यदि आपका कंपनी का नाम का आपका ही नाम है तो पर्सनल अकाउंट चलेगा। यदि कंपनी के नाम ने आपने सचिन इंटरप्राइजेस या सचिन कुछ किया है तो फिर आपके पास करंट अकाउंट होना चाहिए कंपनी के नाम में,
ओ, हाँ। ओके।
फिर पर्सनल अकाउंट।
सर ओईएम रजिस्ट्रेशन के लिए बा- अ, शुरू से ही कुछ करना पड़ेगा?
सर अभी रिगार्डिंग हम लोग नहीं डिस्कशन कर रहे हैं, प्लीज आउटसाइड मत पूछिए। हम जहाँ पे हैं उसके रिलेवेंट यदि आपकी क्वेरीज है तो पूछ सकते हैं, अदरवाइज आप प्लीज साइलेंट रहेंगे। बोलिए नेक्स्ट, किसी को कोई डाउट्स है यहाँ तक में? और किसी को कोई डाउट्स है?
No sir.
आगे बढ़े।
सर हम्म, सर पर्सनल अकाउंट पे गवर्नमेंट से पेमेंट आता है?
हाँ बोलिए। आता है,
ओके। क्योंकि उनके यहाँ पे करंट अकाउंट।
ऐसा नहीं है, आता है। यदि आपका कंपनी का नाम आपका खुद का नाम रहा तो आएगा, नहीं तो नहीं आएगा, नहीं तो करंट अकाउंट ही आएगा।
आप सचिन इंटरप्राइजेस करेंगे और सचिन कोई भी आपका नाम है, Sachin X Y Z, Sachin Kumar है या सचिन कुछ भी है, अंकुश राठौड़ है, तो अंकुश राठौड़ के नाम से होगा तो फिर कैसे वो फिर आ जाएगा। अंकुश इंटरप्राइजेस होगा और अंकुश राठौड़ का बैंक अकाउंट देंगे तो पैसा तो नहीं देंगे ना सर, है ना। एक्चुअली और एक बात है कि बिजनेस यदि आप कर रहे हो तो आगे जाके आपके पास करंट अकाउंट होना ही चाहिए, वो अलग बात है। पर आपका फिलहाल काम स्टार्ट, कंपनी चालू करने के लिए फिलहाल आप काम कर सकते हैं, ये हमारा कंसर्न है। चलिए तो आगे बढ़े हम लोग, यहां तक क्लियर है सबको? तो मैं ये ड्राइंग को इरेज कर देता हूं और रजिस्ट्रेशन के बारे में आगे बढ़ते हैं। देखिए ये हमारा वेबसाइट है gem dot G O V dot in. हम रजिस्ट्रेशन किसका कर रहे हैं? सेलर का। हमारा रजिस्ट्रेशन किसका हो रहा है? सेलर का पार्ट। सेलर में हम रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं। तो सेलर में रजिस्ट्रेशन करने के लिए क्या करना है? सेलर में रजिस्ट्रेशन करने के लिए हम लोगों ने पहले उसके रिगार्डिंग डिस्कशन किया, क्या क्या हमारे लिए लगेगा और क्या क्या हमारे लिए ऑप्शनल है। अब आते हैं सेलर के मेन मुद्दे पे कि रजिस्ट्रेशन कैसे करें। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको जाना है साइन अप, यहाँ पे आता है sign up, sign up as a seller या सर्विस प्रोवाइडर, ए सॉरी, हाँ यहाँ पे देखो जेम का वेबसाइट खोलना है, साइन अप पे क्लिक करना है, ये सेलर और सर्विस प्रोवाइडर यहीं क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एक रूल बता देता हूं, आप यहाँ पे एक पैन कार्ड से एक ही रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, एक पैन कार्ड से दो रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते, एक जीएसटी नंबर से एक ही रजिस्ट्रेशन होगा। ये जेम का रूल है। मान लीजिए आप प्रोप्राइटरशिप कंपनी है, आपकी पांच कंपनीज है, तो आप पांचों कंपनी को रजिस्ट्रेशन जेम पे नहीं कर सकते, उसमें से किसी एक कंपनी को ही रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास एक ही पैन कार्ड है। हाँ, आपके पास पैन कार्ड अलग-अलग है तो आप रजिस्ट्रेशन अलग-अलग कर सकते हैं, फिर भी मैक्सिमम दो, इससे ज्यादा नहीं। इस चीज को ध्यान में रखो, दो रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते सेम पैन कार्ड से, यदि आपकी प्रोप्राइटरशिप कंपनी है तो। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहां पे भी सेलर और सर्विस प्रोवाइडर के रजिस्ट्रेशन का पहला पार्ट, फिर से मैं रिपीट करता हूं, जेम के वेबसाइट में जाता हूं, यहां पे साइन अप, सेलर और सर्विस प्रोवाइडर, इसमें तीन पार्ट है, पहला प्री रिक्वेस्ट, फिर टर्म्स एंड कंडीशन और थर्ड पार्ट है रजिस्ट्रेशन। ये तीनों पार्ट को हम लोग कवर करेंगे वन बाय वन।
पहला पार्ट प्री रिक्वेस्ट्स, इसमें क्या है, इसमें कुछ सवाल पूछे जा रहे हैं कि आपकी कंपनी किस टाइप की है, ऑर्गेनाइजेशन टाइप। आप जो चूज करेंगे वही चूज करना है, बाद में इसको भी आप बदल नहीं सकते। आगे जाके आप यदि चाहे तो बदलना है, बदल नहीं सकते। जैसे मैंने अभी चूज कर लिया फर्म कि मेरी कंपनी पार्टनरशिप कंपनी है या एलएलपी है, तो आप फर्म चूज करेंगे। तो मैं बाद में मुझे पता चला अरे मेरी कंपनी तो प्रोप्राइटरशिप थी, तो मैं बाद में बदलना चाहूं तो मैं बदल नहीं सकते। इसलिए आपको अभी डिसाइड करना है कि आपको जो चूज करना है। यहाँ पे सभी टाइप की कंपनी दिए हुए हैं। यदि आपकी कंपनी प्रोप्राइटरशिप है तो प्रोप्राइटरशिप, फर्म है तो फर्म, प्राइवेट लिमिटेड लिमिटेड है तो कंपनी, पार्टनरशिप या एलएलपी है तो फर्म, ट्रस्ट सोसाइटी एओपी वगैरह है तो आप ये वाला, या फिर आप बायर हो सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के और सेलर में रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो लास्ट ऑप्शंस। इतने सारे आपके पास ऑप्शंस हैं टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में। तो मान लीजिए मैंने डाला कि मेरी कंपनी प्रोप्राइटरशिप है, तो यहाँ पे आपके पास आ गया रिक्वायर्ड। रिक्वायर्ड में दो पार्ट रिक्वायर्ड है, पर्सनल डिटेल्स और बिजनेस डिटेल्स आपके लिए मैंडेटरी है, और ये वाला पार्ट आपके लिए ऑप्शनल है। तो मैंने जैसे पहले बताया था वही सब आपको टिक करना है। जैसे आपके पास आधार और पेन दोनों में से कोई एक चाहिए, एक्टिव ईमेल आईडी चाहिए, बिजनेस पेन चाहिए, बैंक अकाउंट चाहिए, आईटीआर मैंडेटरी नहीं है, है ना। देखो कब तक मैंडेटरी नहीं है, जब बिजनेस ओल्डर देन 24 मंथ, 24 महीने तक आपके लिए मैंडेटरी नहीं है, 24 मंथ के बाद मैंडेटरी होगा। और रजिस्टर एक एड्रेस, जैसे इसमें से हम किसी भी अनटिक कर देते हैं तो ये प्रोसीड का ऑप्शन निकल जाता है। टिक करेंगे तो प्रोसीड का ऑप्शन आ जाएगा। क्लियर है यहां तक? कोई डाउट्स है तो बताओ। यहां तक, यहां तक में किसी को कोई डाउट्स है?
हाँ सर, वो जो जीएसटी का मैटर है कि फ्रेशर जीएसटी को भी, मतलब पार्टिसिपेट कैसे करेंगे बीच में?
हाँ,
तो
अभी उसके रिगार्डिंग हम बाद में डिस्कशन करेंगे, अभी फिलहाल रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग डिस्कशन कर रहे हैं। रजिस्ट्रेशन ही आपका नहीं होगा तो टेंडर में पार्टिसिपेट कैसे करोगे? पहले रजिस्ट्रेशन तो करना पड़ेगा ना सर अपने को, है ना। तो रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग डिस्कशन कर रहे हैं। रजिस्ट्रेशन करने वक्त आपको कहीं जीएसटी लग रहा है तो आप हमें तभी डिस्कशन करेंगे। क्लियर है यहाँ तक?
क्लियर है।
सर।
हाँ बोलिए।
जैसा आपने इसमें सेलेक्ट किया प्रोप्राइटरशिप और पार्टनरशिप, तो अभी आपने थोड़ी देर पहले एक बताया एक एच यू एफ होता है, उसके लिए क्या सिलेक्ट करेंगे?
हाँ, एच यू एफ के लिए प्रोप्राइटरशिप ही चूज करेंगे, आगे आपके पास एच यू एफ का ऑप्शन आएगा।
इन केस अगर एच यू एफ हम लेते हैं और हमारे सेम पैन कार्ड पे एक प्रोप्राइटरशिप है और एच यू एफ है, दो आईडी बना सकते हैं या नहीं?
हाँ हाँ, दो आईडी बना सकते हैं,
क्योंकि एच यू एफ का I think so पैन कार्ड अलग होगा।
अलग से अलग होता है, इसलिए आप बना पाएँगे।
हाँ सर।
क्लियर है सर?
ऑप्शनल सर।
किसका क्वेरी था, क्लियर है क्या उनका? ठीक, ओके, ठीक।
यस सर, क्लियर है।
नेक्स्ट और किसका बोलिए,
हाँ जी सर।
बोलिए।
ये ऑप्शनल वाले पे सेकंड ऑप्शन है डीआईपीपी नंबर फॉर स्टार्टअप।
हम्म,
ये डीआईपीपी नंबर क्या होता है सर?
यदि आपके पास स्टार्टअप इंडिया का लाइसेंस है तो आपको डीआईपीपी नंबर मिलता है।
ओके।
ठीक है, तो ये आपके पास है तब भी नहीं टिक करेंगे तो भी चलेगा, टिक कर भी देंगे मेरे पास स्टार्टअप नहीं है और मैंने टिक कर दिया तो भी चलेगा, ऐसा कुछ नहीं है यहाँ पे टिक करना है या नहीं करना है। हम यदि यहाँ पे नहीं टिक किए और मेरे पास उद्यम है तो क्या मैं बाद में उद्यम अपडेट नहीं कर पाऊँगा? ऐसा बिल्कुल भी नहीं, हम बाद में फिर भी उद्यम अपडेट कर पाएँगे। तो आप टिक करो या ना करो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, पर इतना आपको टिक करना ही पड़ेगा। ठीक है, तो मैं आगे बढ़ता हूँ। तो ये मेरा पहला पार्ट कंप्लीट हो गया। सेकंड पार्ट आएगा टर्म्स एंड कंडीशन। तो हम इसको प्रोसीड करते हैं। देखो जैसे प्रोसीड करेंगे पहला पार्ट हमारा ग्रीन हो गया, मतलब ये पार्ट कंप्लीट हो गया। सेकंड आया टर्म्स एंड कंडीशन। ये जेम के पूरे टर्म्स एंड कंडीशन लिखे हैं। जैसे कुछ टर्म्स एंड कंडीशन अभी हम लोग बता रहे थे, आपको कुछ जेम के टर्म्स एंड कंडीशन पता चला क्या क्या अभी, जैसे एल वन का परचेज का लिमिट पचास हजार, ए सॉरी दस लाख, डायरेक्ट परचेज का लिमिट इतना, sir bid type of bids पता चला है ना। कुछ पॉइंट्स आपको पता चला, ईएमडी में एग्जम्पशन मिलता है उद्यम वाले को, एमएससी वाले को, ऐसे बहुत सारे टर्म्स हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं और आगे भी डिस्कशन करेंगे। तो ये जो टर्म्स एंड कंडीशन है वो सब यहाँ पे लिखा हुआ है। ये टोटल 54 पेजेस का टर्म्स एंड कंडीशन है जेम का, आप चाहो तो यहाँ से पढ़ सकते हो। ये छोड़ के भी आपको जीएफआर के 144 एंड 1449 पढ़ना पड़ेगा, इसके भी रूल हम लोग डिस्कशन करते हैं। ठीक है, ये भी हम लोग करते हैं। जीएफआर है, गवर्नमेंट फाइनेंस रेगुलेशन बोलते हैं जीएफआर। तो ये सब जो पार्ट है ये हम लोग जैसे जैसे हमारा उस पार्ट में वो आएगा उसके बारे में हम लोग आपको डिस्कशन करते रहेंगे। तो मैं टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करता हूं।
एंड प्रोसीड पे जाएंगे। देखो एक्सेप्ट किया, प्रोसीड का ऑप्शन एनेबल हो गया, प्रोसीड। अब ये हमारा दो पार्ट कंप्लीट हो गया, टर्म्स एंड कंडीशन और प्री रिक्वेस्ट। अब आते हैं थर्ड पॉइंट पे, रजिस्ट्रेशन। देखिए आप रजिस्ट्रेशन, सबसे पहले आपको बिजनेस का नाम पूछा जा रहा है कि आपका बिजनेस का नाम क्या रखना चाहते हैं। तो यहाँ पे आप आपका नाम भी रख सकते हैं और कंपनी का नाम भी रख सकते हैं। तो मान लीजिए मेरे मैं रखना चाहता हूं BHAGAT TECHNO, तो BHAGAT TECHNO रखता हूं, यहां पर भी BHAGAT TECHNO। यदि आपके पास जीएसटी है, उद्यम है, तो वहां पे जैसा नाम है वही नाम रखना है। नहीं है और फिर भी रख रहे हैं तो बाद में आप यदि जीएसटी बनाएंगे या उद्यम बनाएंगे तो वहां पर ऐसा ही नाम रखेंगे, ठीक है। तो वो नाम आप सोच के पहले रखो, ये नाम आप बाद में बदल नहीं सकते। तो मैंने BHAGAT TECHNO मेरा कंपनी का नाम है, तो मैंने BHAGAT TECHNO करके रख दिया और इसको करते हैं नेक्स्ट। अब यहां पे हमारा चार पार्ट होगा रजिस्ट्रेशन में। रजिस्ट्रेशन में चार पार्ट है, उसमें से पहला पार्ट है ऑर्गेनाइजेशन डिटेल, जिसको हम लोग कवर कर रहे हैं। नेक्स्ट, अब आते हैं पर्सनल वेरिफिकेशन, मतलब कोई पर्सन का वेरिफिकेशन। तो इस प्रोप्राइटरशिप कंपनी मेरा है, तो मेरे कंपनी में ओनर हूं मैं, तो मेरे पास हम दो तरीके से अपने आप को वेरीफाई कर सकते हैं। वो पर्सन को वेरीफाई करने के लिए बोल रहा है, तो पर्सन को वेरीफाई करने का दो तरीका है, आधार बेस्ड और पेन बेस्ड। या तो आप आधार नंबर डाल के वेरिफिकेशन कर सकते हैं या पैन कार्ड नंबर डाल के भी वेरिफिकेशन कर सकते हैं। दो तरीके से आप अपने आप को वेरीफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो आधार नंबर से यदि वेरीफाई करेंगे तो आधार से मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए। यदि आपका मोबाइल नंबर लिंक नहीं है या फिर आप मोबाइल नंबर ये नहीं करना चाहते, आधार से वेरिफिकेशन नहीं करना चाहते, तो पेन बेस्ड है। यहाँ पे आप कोई भी मोबाइल नंबर यूज कर सकते हैं पैन कार्ड में। पर प्रॉब्लम है एक, क्या प्रॉब्लम है? यदि आपने आधार बेस्ड किया तो बाद में आप अपना मोबाइल नंबर बदल नहीं सकते। ईमेल आईडी तो बदल पाएंगे पर मोबाइल नंबर बदल नहीं पाएंगे, क्योंकि आधार से जो मोबाइल नंबर लिंक होगा वो ऑटोमेटिकली ले लेगा। और पेन में आप पर्सनल अलग से मोबाइल नंबर डालेंगे, इसके वजह से मोबाइल नंबर बाद में बदल पाएंगे। तो ये दो है। पर आधार कार्ड आपके सेफ्टी पर्पस के लिए आधार बहुत अच्छा ऑप्शन है।
तो आधार से मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए और आधार आपका लॉक नहीं होना चाहिए, तो आधार से वेरिफिकेशन हो जाएगा। यदि आपको ऐसे कोई भी कंडीशन लगता है तो आप पेन बेस्ड भी कर सकते हैं, जैसे कुछ अभी सर हमें बोल रहे थे, या फिर हम समझते हैं मेरे पास दो कंपनी है, एक का मैं प्रोप्राइटर हूं और दूसरा कंपनी है जिसका मैं पार्टनरशिप में हूं, पार्टनरशिप कंपनी है। तो प्रोप्राइटरशिप का पैन कार्ड तो मेरे नाम पे ही है, पार्टनरशिप में दो पैन कार्ड जो होगा वो कंपनी का पैन कार्ड होगा, ठीक है, दो होगा। अब हम चाहे तो दो बार रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, एक प्रोप्राइटरशिप कंपनी का, एक पार्टनरशिप कंपनी का। जब प्रोप्राइटरशिप का करेंगे तो चाहे तो पेन बेस्ड कर लेंगे, यहाँ पे मेरा ही पैन कार्ड यूज हो जाएगा। पार्टनरशिप का जब फॉर्म का रजिस्ट्रेशन करेंगे तब आधार बेस्ड कर लेंगे, तब कंपनी के पैन कार्ड हमारा अलग रहेगा, तो इसलिए हम दो बार रजिस्ट्रेशन कर पा सकेंगे। पर यदि अपनी कंपनी प्रोप्राइटरशिप ही रही तो बाद में कंपनी का पैन कार्ड माँगता है, तो कंपनी का पैन कार्ड में मेरा ही पैन कार्ड डाल देंगे, तो एक पैन कार्ड से दो रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाएगा, इसलिए आगे जाके आप रुक जाओगे। ठीक है, आप अपने आप को वेरिफिकेशन के लिए दो ऑप्शन दिया है, इसलिए यहाँ से आप दो बार आगे जा सकते हो। ठीक है, और इसके डिटेल्स आप जब आगे हम लोग जाएँगे तो मैं आपको समझ में आएगा कि मैं इस टाइप के सिनेरियोज क्यों ले रहा हूं। इन शॉर्ट ये समझ लो कि आप दो रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते, एक ही रजिस्ट्रेशन एक पैन कार्ड से एक ही रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। बोलिए, कोई डाउट है यहाँ तक में? किसी को कुछ पूछना है तो बताइए।
सर जो पैन से अगर मैं रजिस्टर करता, सॉरी मैं अगर आधार से रजिस्टर करता हूँ और आधार से जो मेरा मोबाइल लिंक है, तो इन फ्यूचर जो मुझे बाहर से कॉल आएगी उसी नंबर पे आएगी?
हम्म, नहीं, आप वहाँ पे अलग नंबर यूज कर सकते हो।
Okay sir.
बोलिए नेक्स्ट, और किसी को कोई डाउट है?
सर
बोलिए।
इन केस मैं दो कंपनी का पार्टनर
दो कंपनी में,
पार्टनर हूँ
दो कंपनी में पार्टनर हो, हाँ।
तो फिर तीसरा में क्या सेलेक्ट करेंगे? जैसे आपने दो में तो बता दिया,
एक में आप एक रज- आप एक में पर्सनल पैन कार्ड आपका यूज करो, एक में दूसरे कंपनी का पार्टनर को यहाँ पे बना दो। दोनों जगह पे आपको ही मेन में रहना है ऐसा तो जरूरी नहीं है।
ऐसा जरूरी नहीं है ना।
नहीं,
दूसरा चीज जैसे प्रोप्राइटरशिप एक कंपनी तो रजिस्टर आपने कर ही लिया और पार्टनर भी कर लिया, और तीसरा
कर ही सकते हो। मान लो आप एक कंपनी है जिसमें पार्टनर ए बी सी है और एक कंपनी है जिसमें बी डी और ई है, आप इसमें दोनों में पार्टनर, तो इसमें यदि आपने अपना रजिस्ट्रेशन कर लिया है बी के नाम से, तो इसमें से डी और ई किसी के नाम से रजिस्ट्रेशन कर दो, हो जाएगा।
हाँ और के नाम उन्हीं के नाम से कर लिया, दूसरे पार्टनर। ठीक है।
राघव सर।
सर इसमें मुझे ये चीज पूछना था, जो ये रजिस्ट्रेशन हुआ है हमारा, जो प्रोप्राइटरशिप का जैसे आपने अभी कराई है, तो सर ये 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 ही प्रोसेस है, मतलब ये मतलब इसमें कैसे पता लगेगा कि ओईएम का कोई और होता है और अ, मतलब अगर
हम्म। हम्म। सर अभी हम लोग स्टार्टिंग फेज में हैं तो दिमाग को जोर मत दीजिए, एक एक करके क्लास कवर होता रहेगा, आपको दिमाग एकदम आराम से सोचना चालू, तो एकदम बिल्कुल बिना टेंशन का समझिए।
अच्छा ठीक है सर।
हम क्लास को उसके अकॉर्डिंगली लेना ज्यादा पसंद करते हैं जिनको जेम के बारे में कुछ भी नहीं पता।
नहीं, मुझे सिर्फ ये जानना था कि अभी ओईएम आगे बताएँगे ना।
आगे सभी क्लास में कवर होगा सर, देखो मैंने सिलेबस पहले बता दिया, तो आपको वेट करना है हमेशा।
ठीक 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 ठीक।
क्लियर है यहाँ तक? कोई डाउट है यहाँ तक में?
सर मेरा मेरा एक डाउट है सर।
हाँ बोलिए।
कि सर मेरे ही नाम पे ना दो फर्म मतलब दो जीएसटी नंबर है।
हाँ,
तो मैं सर दोनों जीएसटी नंबर से जेम पे रजिस्टर्ड हो सकता हूँ क्या?
प्रोप्राइटरशिप कंपनी है दोनों या अलग अलग है?
दोनों सर प्रोप्राइटरशिप है।
नहीं कर सकते, पैन कार्ड मैच कर जाएगा। पैन कार्ड तो एक ही है ना, दो पैन कार्ड तो है नहीं आपके पास।
तो सर अ, जैसे कि मैं एक में आधार से कर लूँ और एक में पैन से कर लूँ ऐसा?
आगे आगे इसके आगे कंपनी का पैन कार्ड मांगेगा, तब आप क्या डालेंगे कंपनी का पैन कार्ड में? तब तो आपके पास एक ही पेन है, दो पैन कार्ड तो है नहीं। यदि आपके पास दो पैन कार्ड होता तो फिर आप रजिस्ट्रेशन कर सकते।
सर लेकिन मेरा तो एक फर्म चल रहा है ऑलरेडी जेम पे और दूसरा भी मेरा रजिस्टर्ड हो गया है सर।
दूसरा फॉर्म
तो
नहीं, एक पेन फिर पैन कार्ड अलग अलग होगा। एक में दोनों प्रोप्राइटरशिप नहीं हो सकता, एक एच यू एफ हो सकता है या फिर पार्टनरशिप हो सकता है, फिर या अलग हो सकता है, तो आप कर पाएँगे। सेम पैन कार्ड से रजिस्ट्रेशन करने आगे आपको नहीं देगा। और इनकेस यदि किसी ने पहले रजिस्ट्रेशन करने के लिए प्रॉब्लम नहीं था, पहले यदि किसी ने कर लिया तो आपका कॉन्फ्लिक्ट होगा, वो आगे आपको आपको ही दिक्कत आने वाली है काफी सारा। जेम आपको खुद से आपको एरर मैसेज जनरेट करता रहेगा। चलिए
ओके।
क्लियर है किसी को कोई यहाँ तक में डाउट्स है? चलिए तो फिर नेक्स्ट प्रोसेस पे चलते हैं। यहाँ पे हम अब अलग से, मेरे पास एक नया पैन कार्ड हमेशा होता नहीं है, इसलिए मैं आपको इसके आगे लेके नहीं जा पाऊँगा। तो यहाँ पे सिंपल है, आधार डालना है तो आधार डालो, मोबाइल नंबर जो लिंक है वो डालिए, एक्सेप्ट कीजिए, वेरीफाई कीजिए। आधार कार्ड के नंबर पे एक वेरिफिकेशन कोड आएगा, वेरिफिकेशन कोड डाल दीजिए, आधार वेरीफाई हो जाएगा। फिर ईमेल, ईमेल आईडी हमेशा अलग होना चाहिए। यदि वो ईमेल आईडी ऑलरेडी जेम पे रजिस्टर्ड है तो आपको बता देगा email ID already exist. Email ID हमेशा अलग अलग ही डालना पड़ेगा, एक ईमेल आईडी से एक ही रजिस्ट्रेशन होगा। हाँ, एक मोबाइल नंबर से आप कितने भी रजिस्ट्रेशन कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, पर ईमेल आईडी हमेशा अलग अलग रहेगा।
फिर ईमेल का वेरिफिकेशन होगा, फिर यूजर क्रेडेंशियल। यूजर क्रेडेंशियल में आप अपना आईडी और पासवर्ड क्या सेट करना चाहते हो वो आपको डिटेल्स डालना है। जैसे ये डिटेल्स डाल के कंप्लीट कर देंगे आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। ये पूरे प्रोसेस को करने में पांच मिनट का भी टाइम नहीं लगता है। सिर्फ कुछ चीजें ध्यान देने वाले थे, क्या कि आप एक ऑर्गेनाइजेशन डिटेल्स में कंपनी का नाम बदल नहीं सकते और टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन बदल नहीं सकते, तो उस चीज का आपको ध्यान रखना पड़ेगा पहले से। वहां पे गलती की कोई गुंजाइश नहीं होगी। क्लियर है? कोई डाउट्स है तो बताओ। चलिए, तो फिर हम लोग रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हुआ तो हम इसका प्रोफाइल आपको अब रजिस्ट्रेशन के बाद हमें प्रोफाइल अपना अपडेट करना पड़ता है, तो हम लोग अब प्रोफाइल अपडेट करते हैं। तो यूजर क्रेडेंशियल से मुझे अपना आईडी पासवर्ड मिल जाएगा, तो मैं अपने आईडी पासवर्ड से लॉगिन हो जाता हूँ। ये आईडी डाला, ये पासवर्ड। यदि आप पासवर्ड भूल गए हैं तो यहाँ से फॉरगेट या रीसेट से पासवर्ड फॉरगेट रीसेट कर सकते हो। यदि आप अपना यूजर आईडी भूल चुके हैं तो क्या करेंगे? यूजर आईडी रीसेट करने का कोई ऑप्शन नहीं है। आपको क्या करना पड़ेगा, या तो इस ईमेल आईडी पे अपना पैन कार्ड मेल कर दीजिए या इस नंबर पे फोन कर लीजिए और इसको अपना पैन कार्ड का नंबर बता दीजिए, वो आपको आईडी भेज देंगे। यदि मेल कर देते हैं तो मुश्किल मैक्सिमम वन आवर्स के अंदर उनका रिवर्ट मेल आ जाता है और उसमें अपना आपका आप जो जो उस पैन कार्ड से जितने भी आईडी रजिस्टर्ड है वो आईडी आपको भेज देते हैं, आता ही है। तो यदि आप आईडी भूल चुके हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप मेल कर सकते हैं। इस पे मेल कर दीजिए, आपको वो पैन कार्ड का नंबर, तो आपको उस पैन कार्ड के नंबर में जितने भी आईडी है वो आपको रिवर्ट मेल में भेज देंगे। और पासवर्ड भूल गए तो यहाँ से फॉरगेट या रीसेट से जाके आप अपना पासवर्ड फॉरगेट या रीसेट कर सकते हैं। तो मुझे मेरा पता है तो हम इसमें आईडी डाला, अब यहाँ पासवर्ड डाले एंड सबमिट कर देंगे। सबमिट कर देंगे तो ये मेरा लॉगिन हो चुका। लॉगिन होने के बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और माय अकाउंट, ये इसको हम लोग my account बोलते हैं, जिसमें प्रोफाइल मेरा हंड्रेड परसेंट कंप्लीट है। यही प्रोफाइल आपको हंड्रेड परसेंट कंप्लीट करना पड़ेगा। तो चलिए हम लोग एक एक करके प्रोफाइल कंप्लीट करने का प्रोसीजर के ऊपर काम करते हैं। चलिए, यहां तक में कोई डाउट है किसी को?
सर वापस से बताइए एक बार।
कौन सा?
ये प्रोफाइल का स्टार्ट।
यहाँ पे आपके नाम पे ऊपर क्लिक कीजिए, माय अकाउंट में जाइए तो ये प्रोफाइल आ जाएगा।
Okay sir.
चलिए तो फिर प्रोफाइल कंप्लीट करते हैं। सबसे पहला बिजनेस का पेन पूछा जाएगा। यहाँ पे प्रोप्राइटरशिप लिखा रहेगा या पार्टनरशिप होगा तो पार्टनरशिप लिखा हुआ रहेगा। ये कहाँ से आया? आपके रजिस्ट्रेशन से। यहाँ पे आप कंपनी का पैन कार्ड डालेंगे। यदि आपकी कंपनी प्रोप्राइटरशिप नहीं है तो अब आप कंपनी का पैन कार्ड रजिस्ट्रेशन करते वक्त आप अपना पर्सनल पैन कार्ड डाले थे, अब यहाँ पे कंपनी का पैन कार्ड। पर मेरी कंपनी यदि प्रोप्राइटरशिप है तो मेरे पास कंपनी का अलग से पैन कार्ड नहीं होता, तो यहाँ पे मैं खुद का पर्सनल पैन कार्ड ही एंट्री करूंगा बिजनेस पेन में। नाम एज इन पेन, यदि कंपनी का है तो कंपनी का नाम, मेरा खुद का पर्सनल है तो पर्सनल नाम। पैन कार्ड में जो नाम है, यहाँ पे जो नाम लिखा है वो नाम हम लोग डालेंगे, इनपुट करेंगे। और डेट एज इन पेन, यहाँ पे जो डेट है, यदि कंपनी प्रोप्राइटरशिप है तो यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, यदि company partnership, LLP, private limited, limited है तो यहाँ पे आएगा डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन। क्लियर है? बिजनेस पेन वैलिडेशन में कोई दिक्कत है तो बताओ, कोई भी डाउट से किसी को तो। नाम एज पर पैन कार्ड ही होना चाहिए। कभी कभी यहाँ पे एक एरर मैसेज जरूर आता है जहां पे फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और सरनेम होता है, तो वहां पे आपको थोड़ा पता करना पड़ेगा कि थोड़ा उलट पलट करके देखना पड़ेगा, क्योंकि कभी-कभी यहाँ पे अलग नाम आ जाता है और यहाँ पे अलग, तो ये आईटीआर के रिकॉर्ड में आपका नाम क्या है वो आपको थोड़ा सा जानना पड़ेगा। तो कभी फर्स्ट नेम को पहले, कभी लास्ट नेम को पहले डाल के देखेंगे तो आपका काम कर जाएगा, क्योंकि ये डायरेक्ट आईटीआर के वेबसाइट के साथ मैच करता है। यदि आप यहाँ गलत डालेंगे तो ये ऑटोमेटिकली आपको एरर मैसेज जनरेट करना चालू कर देगा। ठीक है, तो पहला जैसे आप इसको प्रोसीड करेंगे सेकंड नंबर पे आ जाएंगे, बिजनेस डिटेल्स। यहाँ पे हम लोग डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन डालेंगे। मैंने बोला था डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, तो मैं यहाँ पे इनकॉर्पोरेशन डाला हूं 5 अक्टूबर 2023 का। मैं इसको एक बार एडिट कर सकता हूं। देखिए एक बार एडिट करने का ऑप्शन दे रहा है, मैं एक बार इसको एडिट कर सकता हूं। मैं और एडिट करना चाहूं तो एडिट कर सकता हूं। जैसे मैं 30 अप्रैल करना चाहता हूं, डेट आगे बढ़ाना चाहता हूं, आगे नहीं बढ़ा सकते, पीछे लेके जरूर जा सकते। एक बार एडिट होगा, सेव करूंगा तो नहीं लेगा। देखो 6/10 से पहले बाद का नहीं डाल सकते। हाँ, मैं पहले का लेके जा सकता हूं, इससे पहले का मैं कोई भी डेट डाल सकता हूं और एक ही बार एडिट होगा, वन टाइम।
दोबारा हम इसको एडिट नहीं कर पाएंगे। तो मैंने यदि आज का डेट डाल दिया तो हमारे लिए बेनिफिट क्या होता है कि मैं यहां से दो साल तक विदाउट आईटीआर काम कर पाऊंगा जेम पे, सभी काम। पर यदि कंपनी आपके, ये कब पॉसिबल है? ओनली प्रोप्राइटरशिप कंपनी में। प्राइवेट लिमिटेड, लिमिटेड या फिर पार्टनरशिप या एलएलपी वगैरह कंपनी में क्या होता है, क्योंकि बिजनेस पेन में हम लोग यहाँ पे डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन डालते हैं, यही डेट ऑटोमेटिकली बिजनेस डिटेल्स में आ जाएगा, तो फिर हम इसमें कोई चेंजेस नहीं कर पाएंगे। पर प्रोप्राइटरशिप कंपनी में हम इसको छेड़छाड़ कर सकते। क्लियर है? कोई डाउट्स है तो बताओ बिजनेस डिटेल्स तक।
सर ये डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन यहाँ पे अपने हिसाब से मतलब कुछ भी डाल सकते हैं?
हाँ डाल सकते हैं, क्योंकि एक बार आपको बदलने का मौका मिलता है। मान लीजिए आज आप नया बिजनेस, अभी आज आप जेम पे रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो आज का डेट डाल दो। जब आपका आईटीआर अपडेट हो जाएगा तो फिर आप एक बार तो डेट बदल सकते हैं, फिर आपको जो डेट आपका एक्चुअल एक्चुअल है उसमें जाके उतना पीछे का डेट डाल दो।
हम्म।
फिलहाल यदि आईटीआर अपडेट नहीं है या आईटीआर नहीं है तो एटलीस्ट आपको दो साल तक तो कोई तकलीफ नहीं होगा।
और ये ये जो बता रहे थे पैन कार्ड वाले में डेट डालना था, उसमें कैसे डेट डालना था?
उसमें तो ऑटोमेटिक डेट आएगा ना, वहां तो गलत डाल ही नहीं सकते ना।
अच्छा।
वो तो आईटीआर के वेबसाइट के साथ वेरीफाई होगा, तो वहां तो गलत डालने का सवाल ही नहीं उठता। क्लियर है यहां तक? थर्ड है एडिशनल डिटेल्स। इसमें आपसे पूछा जाएगा कि आपके पास क्या क्या है, इसको आप कभी भी बदल सकते हो कि स्टार्टअप है, आज मेरे पास स्टार्टअप नहीं है इसलिए मैंने नो कर दिया, पर मेरे पास कल स्टार्टअप हो जाएगा। मान लो अब मैंने स्टार्टअप के लिए अप्लाई किया था और आ गया, तो मैं देखो यहाँ पे कहीं पर भी आपको स्टार्टअप नजर नहीं आ रहा है, आ रहा है कहीं पर भी, और आपका प्रोफाइल भी हंड्रेड परसेंट कंप्लीट है। अब मेरे पास स्टार्टअप आ गया तो मैं इसको यस कर देता हूं और सेव कर दूंगा। प्रोफाइल मेरा कंप्लीट इनकम्प्लीट हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि मेरे पास एक नया टैब स्टार्टअप आ गया और ये मेरा अब तक अपडेट नहीं है, तो मैं आपको अब स्टार्टअप मुझे अपडेट करना पड़ेगा। ठीक है, अब मेरे पास स्टार्टअप नहीं है तो मैं इसको नो कर दूंगा। तो ये सब चीजें आप बाद में कभी भी बदल सकते हो, यदि नहीं है तो नो कर दो, है तो यस। उद्यम मेरे पास है, एमएससी जिसको या उद्यम बोलते हो, है ना, वो है, तो यहाँ पे उद्यम नंबर अपडेट हो गया है, इसके वजह से ये मुझे यस बोल के आ गया। फिर से नो करके सेव कर दिया, मेरा प्रोफाइल हंड्रेड परसेंट हो गया और स्टार्टअप का ऑप्शन यहाँ से निकल गया। सेम उद्यम के साथ भी ऐसा ही होगा एडिशनल डिटेल्स में। बोलिए एडिशनल डिटेल्स में किसी को कोई डाउट्स है?
तो ऐसा नहीं कि अभी नहीं है तो नो कर दीजिए। जब आप आप बना लेंगे तब आप यस कर देंगे तो इधर ये ऑप्शन आ जाएगा, तब आप उसको अपडेट बाद में कभी भी कर सकते हो। तो ये एडिटेबल है, ये जो ऑप्शन है ये एडिटेबल है, बाद में आप इसको एडिट करके फिल कर सकते हैं।
इसमें sir do you want to participate in bid, इसमें यस ही रहेगा।
हाँ, यस में यस करो, नो करो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको फिर भी बिड में पार्टिसिपेट करने का ऑप्शन मिलेगा। उसके बाद आते हैं ऑफिस लोकेशन। यहाँ पे आप अपना ऑफिस लोकेशन को अपडेट करेंगे। ये पहला है रजिस्टर्ड, यदि यहाँ से करना है तो ऐड न्यू ऑफिस, और यहाँ से आप अपना ऑफिस नाम डालेंगे। जैसे मैंने डाला है, इसको मैं एडिट कर देता हूँ। ये मेरा ऑफिस का नाम है, कोयल इंटरप्राइजेस। अब मुझे पूछ रहा है क्या आपके पास जीएसटी है, तो मैंने डाल दिया नो, मेरे पास नहीं है। मैंने बोला था जीएसटी मैंडेटरी नहीं है, तो देखो नो कर दिया, तो जीएसटी हमारे लिए ऑप्शनल हो गया, कहीं पर जीएसटी नंबर नहीं मांग रहा है। पर मैं बोला कि मेरे पास जीएसटी नंबर है, अब मेरे पास जीएसटी नंबर पहले नहीं था, अब आ गया, तो अभी भी हम इसको यस कर सकते हैं और अपना जीएसटी नंबर अपडेट कर सकते हैं। तो है तो यस, नहीं है तो नो। तो विदाउट जीएसटी भी आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। यदि नहीं है तो आपसे पूछ रहा है क्यों जीएसटी नहीं है, तो मैं मेरे टर्नओवर में जीएसटी लॉ के अकॉर्डिंगली नहीं बैठता हूं, इसलिए नहीं है। तो इसके लिए मैं एक डिक्लेरेशन दूंगा और यहाँ पे मैं पूरा एड्रेस अपडेट करूंगा। यहाँ पे और एक चीजें अपडेट करने वाली बात है कि यहाँ पे मोबाइल नंबर से पहले जीरो डालने का, और यहाँ जो नंबर डालेंगे यदि आपको कोई ऑर्डर मिलता है वही मोबाइल नंबर बायर को दिखेगा, और यहाँ जो ईमेल आईडी डालेंगे वही ईमेल आईडी बायर को दिखने वाला है। ये मोबाइल नंबर और ये ईमेल आईडी ही बायर को दिखेगा। मेरा नंबर यही है, ये मेरा मोबाइल नंबर है और यही मेरा ईमेल आईडी है। ठीक है, तो यहाँ पे आप विदाउट जीएसटी और जीएसटी के साथ रजिस्ट्रेशन कर सकते हो ऑफिस लोकेशन में। बोलिए, कोई डाउट्स है किसी को, कुछ पूछना है तो बताइए। तो उसके बाद है बैंक अकाउंट। आप मल्टीपल बैंक अकाउंट अपडेट कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे किया है, है ना। और भी मुझे बैंक अकाउंट चाहिए तो ऐड न्यू बैंक अकाउंट, यहाँ पे मैं अपना बैंक अकाउंट अपडेट कर सकता हूँ, जो भी आपके पास बैंक अकाउंट है, जैसे आईएफएससी कोड, तो मैं एक आईएफएससी कोड डाल देता हूँ। आईएफएससी कोड प्रॉपर ही होना चाहिए।
जैसे यहाँ पे डाल देंगे तो यहाँ पे देखो आईएफएससी कोड आ जाएगा, तो इसको ड्रॉप डाउन से चूज कर लेंगे तो ऑटोमेटिकली बैंक का नाम और ब्रांच का पूरा एड्रेस ऑटोमेटिकली आ जाएगा ऑनलाइन। अकाउंट होल्डर का नाम, तो मेरा किस नाम से अकाउंट है, कोयल एंटरप्राइजेस, तो मैं कोयल एंटरप्राइजेस के नाम से डाल देता हूँ। ओके, बैंक अकाउंट नंबर, आपका अकाउंट नंबर डाल दो, ठीक है, और एक बार रिपीट और इसको सेव। तो देखो आपका बैंक अकाउंट नंबर अपडेट हो गया। यदि आपको लग रहा है इसको डिलीट करना है तो आप डिलीट भी कर सकते हैं। मुझे अब नहीं चाहिए अकाउंट नंबर, तो मैं इसको डिलीट करना चाहूँ तो मैं यहाँ से डिलीट कर सकता हूँ। राघव सर बोलिए।
सर एक सेकंड, थोड़ा सा स्क्रीन नीचे करेंगे आप?
हाँ बोलिए।
और ये क्या है सर, ये क्या लिखा है पब्लिक फाइनेंस मैनेजमेंट, ये क्या है?
पीएफएमएस है, ये एक पब्लिक फाइनेंस मैनेजमेंट सिस्टम है, पीएफएमएस, जहाँ से आपको पेमेंट होता है।
हाँ। हम्म।
इससे आपको कोई लेना देना नहीं है, नहीं भी अपडेट हुआ तो भी चलेगा, ये बायर के पर्पस के लिए।
सर, सर इसमें मेरे में लिखा आ रहा है kindly update your bank account added in your profile as it is not P M F, P F M S verified.
हाँ, तो यहाँ पे आपका ये जो नंबर है ये वेरीफाई नहीं होगा, तो आप इस पे क्लिक कर दो। जैसे ये मेरा वेरीफाई नहीं है तो इसको वेरीफाई पे क्लिक कर दो। अब ये वेरीफाई के लिए चला गया, एक दो घंटा लगेगा या मैक्सिमम ट्वेंटी फोर आवर्स। उसके बाद ऑटोमेटिकली आपको एक ऐसा G M B F P F M S का जीएम का एक कोड मिल जाएगा, बस और कुछ नहीं।
ठीक है सर।
सर क्या मल्टीपल अकाउंट्स मेंशन करने का क्या ज़रूरत है?
हाँ,
मुझे बायर तो एक ही पे पेमेंट कर,
ये आपको यदि मान लीजिए अभी दूसरा आपके पास, आपके पास जो है मल्टीपल अकाउंट है, दस बीस पच्चीस, आप मान लीजिए आपका एक करंट अकाउंट चार बैंक में है, पर आपको लग रहा है कि अभी ये बैंक में अकाउंट में मुझे पैसा नहीं चाहिए, आप मुझे ट्रांजैक्शन दूसरे अकाउंट में चाहिए, तो आप उसको प्राइमरी बना देंगे। अब ये अकाउंट को मैंने प्राइमरी बना दिया, अब जो भी ट्रांजैक्शन होंगे मुझे बायर को अभी इसी अकाउंट, ये वाला अकाउंट नंबर दिखना चालू करेगा बायर को।
तो प्राइमरी कहाँ से बनाना है, मतलब कैसे दिखेगा?
यहाँ से टिक कर देंगे, इसको बनाना है प्राइमरी तो इसको बना दो, ये हो गया प्राइमरी।
ओके सर, ठीक है, thank you.
जिसको बनाना है प्राइमरी को डिलीट नहीं कर सकता। अब ये अकाउंट को डिलीट करना है तो मुझे क्या करना है, या ये अकाउंट को डिलीट, ये अकाउंट को डिलीट करना है तो इसको प्राइमरी बना दो, तो हम दूसरे वाले अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं। अब इस अकाउंट को हम डिलीट कर सकते हैं, डिलीट कर देंगे। अभी देखो टिक,
ओके, इट मीन्स बायर को प्राइमरी अकाउंट ही दिखेगा।
हाँ बायर को प्राइमरी अकाउंट ही दिखेगा, जिसको आप प्राइमरी बना के रखें।
सर
हाँ बोलिए।
हाँ आ, जैसे मेरा प्रोप्राइटरशिप फर्म है और आ, मेरे पास सेविंग अकाउंट भी है और करंट अकाउंट भी है, तो दोनों अकाउंट ऐड कर सकता हूँ उसमें और दोनों में से किसी को भी प्राइमरी बना सकते हैं?
हाँ हाँ बना सकते हैं, पर प्राइमरी अकाउंट तभी आपका पॉसिबल होगा आपने कंपनी का नाम क्या डाला है,
आ, चिंतामणि एंटरप्राइजेस।
तो फिर आपका आपके नाम से फिर आपको कैसे मिलेगा दूसरे अकाउंट पे पैसा?
आपके आपके सर प्रोप्राइटरशिप कंपनी है, बिलिंग किसके नाम से जाएगा?
नहीं, अगर प्रोप्राइटरशिप फर्म है तो पूछ रहा हूँ मैं, इन केस प्रोप्राइटरशिप फर्म है तो।
आशीष के नाम से जाएगा क्या?
ओके।
चिंतामणि एंटरप्राइजेस के जाएगा ना। तो जब बिल जाएगा चिंतामणि से तो आपको आशीष को पेमेंट क्यों करेगा कोई?
अच्छा। ओके ठीक।
चिंतामणि को ही करेगा। चलिए तो नेक्स्ट इसके बाद आते हैं ई इनवॉइसिंग। ई इनवॉइसिंग क्या है देखो, बैंक अकाउंट के बाद ई इनवॉइसिंग मैंडेटरी कब है? यदि आपका टर्नओवर पाँच करोड़ से ऊपर है, लास्ट तीन साल में यदि आपका टर्नओवर फाइव सी आर को आपने क्रॉस कर गया तो आपका टर्नओवर आपके लिए ई इनवॉइसिंग मैंडेटरी होगा। तो आपका टर्नओवर जितना है वो डालने का और इसको यस कर देंगे, यस करके वेरिफिकेशन करेंगे कि आप ई इनवॉइस के दायरे में आते हो। यदि आपका टर्नओवर पाँच करोड़ से कम है तो आपका मैक्सिमम जो टर्नओवर होगा वो डाल के नो करके वेरीफाई करो। पाँच करोड़ से यदि कम है तो नो, पाँच करोड़ से ऊपर है तो यस। ये ई इनवॉइसिंग का आपको एक डिक्लेरेशन देना है कि आप ई इनवॉइसिंग में आते हो या नहीं आते हो। ये रूल जीएसटी का रूल्स है, उसका आपको एक डिक्लेरेशन यहाँ पे देना है।
सर तो जो स्टार्टअप वाले हैं उनका तो जीरो ही रहेगा ना ये?
जो भी है, हमारा ऐसा नहीं है कि स्टार्टअप वाले का जीरो, जिसका है जीरो है वो जीरो डालेगा। जैसे मेरे पास कोई भी टर्नओवर नहीं है तो मैं जीरो डाला हूँ, टर्नओवर होता तो मैं उतना टर्नओवर डालता ही है, और पाँच करोड़ से यदि ऊपर होता तो यस करता, पाँच करोड़ से नीचे है तो नो करेंगे। ये एक डिक्लेरेशन है जो आपको देना है। बोलिए कोई डाउट से किसी को यहाँ तक में?
No sir.
उसके बाद आता है उद्यम। यदि आपके पास उद्यम है तो उद्यम नंबर डालेंगे, आपका मोबाइल नंबर डालेंगे और इसको वेरीफाई कर देंगे, तो ऑटोमेटिकली उद्यम नंबर आपका वेरीफाई हो जाएगा। याद रखेंगे उद्यम नंबर वेरीफाई करते वक्त आपका कंपनी का नाम सेम होना चाहिए जो उद्यम में है। यदि अलग है तो ये वेरीफाई नहीं होगा। यदि यहाँ कोई एरर आ रहा है तो यहाँ पे जरूर चेक करो कि आपका कंपनी का नाम उद्यम में क्या है, सेम ही होना चाहिए, स्पेल में मिस्टेक नहीं होना चाहिए। मान लो उद्यम में मेरा कोयल इंटरप्राइज है, इंटरप्राइजेस नहीं, और मैंने यहाँ इंटरप्राइजेस डाला है तो उद्यम में वेरीफाई नहीं होगा। जैसा यहाँ नाम है वैसा ही नाम होना चाहिए। कुछ लोग आगे एमएस डालते हैं तो एमएस यहाँ पर भी डाले हैं तो वेरीफाई होगा, और यहाँ डाले वहाँ नहीं डाले हैं तो भी वेरीफाई नहीं होगा। नाम एकदम बिल्कुल सेम होना चाहिए।
तो सर उस केस में क्या करेंगे जब वेरिफिकेशन नहीं होगा, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन का नेम तो हम चेंज कर नहीं सकते।
तो आपको यहाँ पे तो नेम चेंज नहीं सकते, उद्यम में जाके चेंज करना पड़ेगा। उद्यम में चेंज होता है, उद्यम में जाके बदल दीजिए और फिर वेरीफाई कीजिए, वेरीफाई हो जाएगा।
ओके।
क्लियर है यहाँ तक? आगे, हाँ बोलिए,
सर। हेलो।
हाँ बोलिए सर।
सर ये कह रहा था जैसे कि अ, अपन फर्म बनाते समय तो फर्म से पहले ही एमएसएमई बन गया था, लेकिन फर्म में नाम दूसरा और एमएसएमई में दूसरा है, उस स्थिति में क्या करेंगे सर?
हम्म, आपके पास दो ऑप्शन है कि आपको नाम क्या रखना है। यदि उद्यम वाला रखना है तो ये अकाउंट बंद करना पड़ेगा, और यदि नहीं है जेम वाला रखना है तो फिर आपको उद्यम में जाके एडिट करके उद्यम में जो जेम पे नाम है वही नाम एडिट करके वहां पे डलवाना पड़ेगा।
नहीं अ, अ, सर जैसे कि जी। जी, मतलब अ, उसको सुधार किया जा सकता है सर।
सुधार किया जा सकता है, उद्यम में सुधार होता है।
जी सर, जी thank you sir.
चलिए नेक्स्ट, बेनिफिशरी ओनरशिप कंप्लायंस, ये क्या है? ये एक रूल आया नया 2017 में, जीएफआर जिसको बोलते हैं ना, उस जीएफआर 2017 में एक रूल्स में बदलाव किया गया। कौन से जीएफआर के अकॉर्डिंगली? 144 के अकॉर्डिंगली एक रूल्स में चेंजेस लाए गए। वो चेंजेस क्या था? चेंजेस ये था कि हम मेक इन इंडिया के तहत, तब मेक इन इंडिया को बढ़ावा दिया। तो मेक इन इंडिया होता है 20%, मेक इन इंडिया होता है कितना होता है? 20%। एटलीस्ट कोई भी प्रोडक्ट का मेक इन इंडिया 20% हुआ तो हम लोग उसको मेक इन इंडिया के तहत मानते हैं। ये मेक इन इंडिया 20% क्या होता है ये सब आगे हम लोग बात करेंगे, फिलहाल हम लोग इसको डिटेल्स में बात नहीं करते, सिर्फ एक शॉर्टकट समझाता हूं। हम उनका प्रोडक्ट नहीं सेल करेंगे जिनके साथ हम बॉर्डर शेयर करते हैं, जियो जो कंट्री के साथ। तो हम लोग किस किस कंपनी के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं, सॉरी किस किस कंट्री के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं? जैसे नेपाल, भूटान, चाइना, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इन लोगों के साथ हम लोग क्या करते हैं, बॉर्डर को शेयर। और भी कंट्री है, अफगानिस्तान है ना, इनके साथ हम बॉर्डर शेयर करते हैं। तो इनका पूरा का पूरा मैन्युफैक्चरिंग किया हुआ प्रोडक्ट हम जेम पे बेच नहीं सकते इसके लिए, या फिर मैं सेल नहीं करूंगा, इसके लिए मैं एक डिक्लेरेशन दे रहा हूं बेनिफिशियरी ओनरशिप कंप्लायंस का। दूसरे कंट्री का हुआ तो हम सेल करेंगे, पर उनका हम नहीं सेल करेंगे, ठीक है। तो इसको बोलते हैं बेनिफिट, इसका हम एक डिक्लेरेशन जेम पे देते हैं, डिक्लेरेशन से। क्लियर है? कोई डाउट्स है बेनिफिशियरी का? तो इसको डिक्लेरेशन करने के लिए यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड भेजो, वेरिफिकेशन कोड डालो, आपके मोबाइल नंबर पे आएगा, डाल दो, आपका कंप्लायंस खत्म हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको सब ग्रीन हो गया, देखो मेरा सब ग्रीन हो गया, ग्रीन हो गया मतलब मेरा प्रोफाइल कंप्लीट है।
मेरा आईटीआर ऑप्शनल में है, मैंडेटरी में नहीं है। देखो ऑप्शनल में है। ऑप्शनल में क्यों है? क्योंकि मेरा डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन कब का है? 2023 का है। तो यहां से दो साल तक, मतलब मैं अगस्त 2025 तक आईटीआर मेरा ऑप्शनल में रहेगा। अगस्त 2025 के बाद ये आईटीआर हमारा मैंडेटरी में चला जाएगा, तब तक आईटीआर हमारा ऑप्शनल में रहेगा। क्लियर है? कोई डाउट है तो बताओ यहां तक मैं।
सर ये आईटीआर ऑप्शनल में रखना सही है या जो एज it is है वैसा?
ये जेम डिसाइड करेगा, आप डिसाइड नहीं करेंगे। आपके पास यदि है यहाँ दो साल हो गया यहाँ से तो आईटीआर और मैंडेटरी में चला जाएगा, यदि दो साल से कम है तो आईटीआर ऑटोमेटिकली ऑप्शनल में रहेगा। यहाँ पे जेम ऑटोमेटिक डिसाइडेड होता है। यदि आईटीआर मैंडेटरी है तो आपको आईटीआर अपडेट करना पड़ेगा।
सर
यदि आप आईटीआर फिर भी अपडेट नहीं करते हैं तो आप टेंडर में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे, जैसे मैंने पहले के क्लॉज में बताए थे।
हेलो।
हाँ सिंह सर बोलिए।
सर ये कह रहा था कि एक टैन से संबंधित एरर आ रहा है सर।
अभी सर हम लोग वहां आगे नहीं पहुंचे हैं, धीरे धीरे पहुंचते हैं,
अच्छा जी जी सर जी।
ठीक है। तो चलिए आईटीआर अपडेट करने के लिए क्या, आईटीआर एज पर रूल कभी भी बोलता है कि तीन साल का आपको आईटीआर अपडेट करना चाहिए, ऐसा जेम बताता है, पर जेम पे ऐसा कहीं पर भी कुछ नहीं। आप यदि एक साल का भी, एटलीस्ट एक साल का भी आईटीआर अपडेट कर देंगे तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो कम से कम आपको एक साल का आईटीआर अपडेट करना ही पड़ेगा। आईटीआर जो है कम से कम एक साल का अपडेट करना पड़ेगा यदि आईटीआर ऑप्शनल से मैंडेटरी में गया तो। और आईटीआर अपडेट करने के लिए क्या चाहिए? आईटीआर अपडेट करने के लिए आपको आईटीआर फॉर्म लगेगा। क्या लगेगा? आईटीआर फॉर्म, जो आप आईटीआर के वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। यहां पे भी एक प्रॉब्लम है, यहां पे देखो टाइप ऑफ आईटीआर इतने टाइप के होते हैं, कितना होता है? One two three four five six seven. इसमें से आईटीआर वन और टू नहीं चलता है, थ्री फोर फाइव सिक्स और सेवन चलेगा। तो आप यहाँ पे आईटीआर के वेबसाइट में लॉगिन करके आईटीआर का फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एक्नॉलेजमेंट और बैलेंस शीट काम नहीं करेगा, प्रॉपर आईटीआर का फॉर्म चाहिए और फॉर्म से आप अपना आईटीआर अपडेट कर सकते हैं। तो देखो आईटीआर कैसे अपडेट करने का, मैं आईटीआर का एक पेज निकालता हूं, है ना। जनरली प्रोप्राइटरशिप कंपनी को आईटीआर फोर यूज करते हैं, जितने भी प्रोप्राइटरशिप कंपनी, तो यहाँ पे आईटीआर फोर है, ठीक है। ये आईटीआर फोर से यहाँ पे फॉर्म लिखा है, मतलब ये आईटीआर फॉर्म है। ये देखो नौ पेज का, जरूरी नहीं कि नाइन पेज के होंगे, आपके सीए आपको अलग-अलग तरीके से यहाँ पे बताना बताएंगे। तो इसको आप किस तरीके से यहाँ पे अपडेट करते हो, देखो वो मैं आपको अपडेट करने का तरीका बताता हूँ।
कि किस तरीके से यहाँ पे डेटा उधर जाएगा। तो सबसे पहला कहाँ पे है, इसको मैं क्लोज कर देता हूँ ताकि कंफ्यूज ना हो जाए। कौन सा था हमारा, ये देखिए, ठीक है, इसको पहले क्लोज करते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये मेरा एक्नॉलेजमेंट है। तो सबसे पहले आईटीआर टाइप, आईटीआर टाइप कहाँ से मिलेगा मुझे, यहाँ से देखो फर्स्ट पेज में। ये आईटीआर कैसा है, आईटीआर फोर है, तो मैं यहाँ पे क्या डालूँगा, आईटीआर फोर, वन और टू नहीं चलेगा तो आईटीआर फोर। असेसमेंट ईयर, कौन सा असेसमेंट ईयर है, तो ये आईटीआर के फॉर्म में भी लिखा रहेगा। असेसमेंट ईयर क्या है, ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री, तो यहाँ पे हम लोग डालेंगे twenty two twenty three. Acknowledgement number of ITR, ये भी यहाँ रहेगा, ये आपका एक्नॉलेजमेंट नंबर है, तो ये एक्नॉलेजमेंट नंबर आपको डालना है। ये एक्नॉलेजमेंट नंबर कॉपी करूँगा, एक्नॉलेजमेंट नंबर को पेस्ट, सॉरी हो गया, एक्नॉलेजमेंट नंबर डाल दिया। अब प्रॉफिट एंड गेन ये कहाँ मिलेगा, तो प्रॉफिट एंड गेन नीचे मिलेगा। देखो ये पार्ट ए है, यहाँ पे बी वन के डेटा में मिलेगा। Part B gross total income बोलते हैं, तो ये ग्रॉस टोटल इनकम या फिर ये आप डाल सकते हो इनकम फ्रॉम बिजनेस, ये बोल के सर्च भी कर सकते हो। इनकम फ्रॉम बिजनेस में जो आपका हाईएस्ट है वो डालने का, four five four three two one, B one का data four five four two three one यही डालेंगे, four five four three two one. Schedule B and P यहाँ तो लिख ही दिया है ई वन ए, तो इसको डालेंगे ई वन ए, ये इसका फिर या फिर इसको बोलते हैं ग्रॉस रिसिप्ट, याद रखो इसको हम लोग दूसरा नाम इसको क्या बोलते हैं, ई वन ए को ग्रॉस रिसिप्ट, इसको प्रॉफिट एंड गेन और इसको ग्रॉस रिसिप्ट या फिर ई वन ए। तो जैसे ये बी फाइव है, फिर सी चालू हो गया, ऐसा E one A, E one A, E one A क्या है, three zero seven five seven five eight. ये मैक्सिमम बहुत सारे लोगों का जीरो रहता है, तो यदि जीरो रहेगा तो जीरो ही डालना, three zero seven five seven five eight, ठीक है। और E one B seven zero nine five double zero, यहाँ डालना seven zero nine five double zero, वही है ना, परफेक्ट, ये डालोगे और इसको क्रिएट कर दो। यदि ये सही है तो वेरीफाई खुद कर लेगा। देखो सिर्फ नहीं, इसमें दो एरर आया, इनकम फ्रॉम बिजनेस प्रूफ और पेन, दो एरर आया। मतलब मैंने कुछ डेटा में भी गलत किया है। पैन कार्ड तो मेरा गलत है ही, मेरा जिसका पैन कार्ड वो भी यूज नहीं कर रहा था, और मैंने इनकम फ्रॉम बिजनेस में भी गलत डाला है, मतलब ये जो डेटा डाला है ये भी गलत है। तो ये मेरा डेटा देखो यहाँ पे बोल रहा है गलत है, ये हमको खुद एरर भी बता देता है। तो ये वाला डेटा फिर बी टोटल इनकम का लेगा, बी फाइव का, four four five four two three nine, two three nine, फिर ये डेटा ले लेगा। अब शायद आप मुझे एक ही एरर दे, दो error, income from business proof four five four two three nine बराबर तो है। एक मिनट फिर से चेक कर दो, टू थ्री नाइन, यहाँ पी वन का डेटा ही काम करता है, टू थ्री वन। अब देखो परफेक्ट, सिर्फ पेन का एरर आया, पेन का एरर आ सकेगा क्योंकि ये पैन कार्ड वो पैन कार्ड का एरर नहीं है। तो ये ऑटोमेटिकली ऑनलाइन वेरिफिकेशन करता है, गलत आप नहीं डाल सकते, जो सही है वही डालना पड़ेगा। देखो मैंने गलत डाला था तो दो एरर आ रहे थे, सही डाल दिया बाकी का एरर खत्म हो गया। मतलब मैंने जो ये जो डेटा डाला ये सब कुछ सही है, सिर्फ मेरा पैन कार्ड का मिसमैच है क्योंकि मेरा पैन कार्ड का वो आईटीआर नहीं है। क्लियर है? आईटीआर का अपडेट में कोई डाउट है किसी को?
सर आईटीआर का जो फॉर्म नंबर फोर आपने बताया प्रोप्राइटरशिप के लिए है, form number five private limited companies के लिए, वन और टू किस लिए यूज होता है?
ये आपको सीए बताएगा मैडम, ये सीए को ज्यादा पता होता है।
ओके।
सिर्फ हम लोग उसके रिगार्डिंग जेम पे कैसे काम करता है उसके रिगार्डिंग ज्यादा बात करेंगे, है ना?
हम्म। तो हमारा जैसे मैं अपना आईटीआर फाइल करती हूँ तो मेरा फॉर्म नंबर वन भरा जाता है, तो मैं जेम पे फिर रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकती हूँ?
नहीं कर सकते, नहीं। सीए
फॉर्म नंबर वन जॉब वालों के लिए होता है, गवर्नमेंट जॉब।
ठीक है, वो जो भी है वो आप सीए से डिस्कशन करेंगे, सीए आपको फिर बता देंगे, है ना?
ओके।
चले नेक्स्ट, कोई डाउट्स है यहाँ पे किसी को और?
ओके।
उसके बाद आते हैं फिर लॉजिस्टिक। लॉजिस्टिक अभी फिलहाल बंद है, ये आपको एरर मैसेज देगा। इंडियन पोस्ट ये बीच में सिर्फ दो महीने के लिए चालू हुआ था, फिर बाद में बंद ही है, तो ये आपको एरर मैसेज देता रहेगा, समथिंग वेंट रॉन्ग। ये तब से जेम पे बंद ही है, तो इसकी जरूरत नहीं है। ऐसे भी ऑप्शनल का पार्ट है, नहीं भी अपडेट करेंगे तो भी चलता है, है ना, लॉजिस्टिक। उसके बाद आता है टेन। यदि आपके पास टेन नंबर है, टेन नंबर मतलब टीडीएस कलेक्ट करने के लिए, टीडीएस यदि आप किसी का कट करते हो तो आपके पास एक टेन नंबर मिलता है, तो आपके पास यदि टेन नंबर है तो आप ये टेन नंबर अपडेट कर सकते हैं। मैंडेटरी नहीं है, ऑप्शनल है, क्योंकि सब लोगों के पास टेन नंबर नहीं होता। यदि आपके पास टेन नंबर है तो आप यहाँ पे टेन नंबर अपडेट कर सकते हैं। तो ये टेन का है। बोलिए, यहाँ तक में किसी को कोई डाउट्स है, कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं। क्लियर है या कोई डाउट्स है? ठीक है, फिर
सर ऐसे टेन नंबर होता क्या है?
टैक्स डिडक्ट करने के लिए, टीडीएस को डिडक्ट करने के लिए टेन नंबर मिलता है।
सर
हाँ बोलिए।
पैन नंबर जरूरी है अ, हमें अप्लाई करना है या नहीं?
ऑप्शनल है, ऑप्शनल है सर। यहाँ देखो मैंने बता भी रहा हूँ वही चीज कि टेन ऑप्शनल है, कि आपके पास नहीं रहेगा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। बिंदा हमारा
नहीं नहीं, नॉर्मली बिजनेस कैटेगरी में लेना जरूरी है कुछ?
ये तो आप सीए से सजेशन लीजिए, ये सब सीए के रूल्स है।
ठीक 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 है।
यहाँ पे हम ज्यादा देखो, हम ना सीए हैं ना उसके बारे में ज्यादा,
ठीक है ठीक है सर, नहीं सर समझ समझ गया सर, समझ गया।
तो ये सब चीजें आपको सीए से डिस्कशन करना पड़ेगा। हम जेम के रिगार्डिंग जितने भी प्रॉब्लम्स है वो सब आपको सॉल्यूशन देंगे।
सर
हाँ बोलिए।
बार बार अपडेट के लिए अगर मैसेज आ रहा है सर तो टाइम।
वो इंफॉर्मेशन के लिए दे रहा है, वो तो आपको देता रहेगा, हमें भी देता है।
अच्छा अच्छा।
इग्नोर करिए, आपको एरर नहीं है, वो इंफॉर्मेशन है, तो आप एरर इग्नोर करिए।
जी सर।
और यदि आपको लग रहा है कि आप मुझे वो इंफॉर्मेशन से नहीं चाहिए तो फिर टेन नंबर बनवा लीजिए, इंफॉर्मेशन आना बंद हो जाएगा।
जी जी।
बोलिए, और किसी को कोई डाउट्स है? तो हम लोगों ने अभी तक क्या-क्या देखा उसको एक बार रिवीजन करते हैं। तो क्या-क्या देखा हम लोगों ने अभी तक? अकाउंट में जेम पे रजिस्ट्रेशन करना और उसके बाद उस प्रोफाइल को पूरी तरीके से अपडेट करना। हर एक पॉइंट के ऊपर हम लोग उसको अपडेट कैसे करते हैं ये हम लोगों ने प्रॉपर वे से देख लिया। यदि हमारा इतना हो गया तो क्या मैं अब जेम पे काम कर सकता हूं?
अभी भी जेम पे काम नहीं कर सकते। अभी भी मुझे जेम पे काम करना है तो मुझे और एक काम करना पड़ेगा, जिसको हम लोग बोलते हैं कॉजन मनी। क्या बोलते हैं इसको? कॉजन मनी डिपॉजिट करना पड़ेगा। ये एक मनी हमें डिपॉजिट के तौर पे जेम पे रखना पड़ेगा। ये डिपॉजिट अमाउंट है, मतलब रिफंडेबल है। कब आपको ये रिफंड मिलेगा? जब आप जेम में अपना अकाउंट को क्लोज कर देंगे कि मुझे अब जेम पे काम नहीं करना है, क्लोज कर देंगे, तब ये पैसा आपको रिफंड कर दिया जाएगा। तब तक जेम अपने पास इस पैसे को रखेगा। तो ये एक डिपॉजिट के तौर पे रखना पड़ेगा। कितना रखना पड़ेगा? यदि आपका टर्नओवर वन सीआर से कम है तो पांच हजार, एक करोड़ से नीचे है तो पांच हजार, एक करोड़ से पांच करोड़ के बीच है तो दस हजार, और फाइव सीआर से ऊपर है तो पच्चीस हजार। ये आपको इतना पैसा डिपॉजिट के तौर पे रखना पड़ेगा। तो जेम ही बता देगा कि आपका टर्नओवर कितना है, आपको कितना डिपॉजिट रखना है, ये जेम भी बता देगा। ये डिपॉजिट बहुत सारे लोगों को नहीं पे करना पड़ता। वो किनको? यदि आपकी कंपनी, मतलब आपके पास आपकी कंपनी प्रोप्राइटरशिप है, प्लस आपके पास उद्यम है और आप ओमेनिया की कैटेगरी में आते हो, मतलब कंपनी का ओनर कोई लेडीज है, फीमेल है, तो आपको ये पैसा नहीं भरना पड़ेगा। तीनों होना चाहिए, ऐसा नहीं कि एक है मेरे पास उद्यम है तो मुझे नहीं लगेगा, ऐसा नहीं, तीनों में मैच होनी चाहिए। आपकी कंपनी प्रोप्राइटरशिप होनी चाहिए और आपके पास उद्यम अपडेट होना चाहिए जेम पे, और कंपनी का ओनर कंपनी किसी फीमेल के नाम पे रजिस्टर्ड होनी चाहिए। तो आपको ये कॉजन मनी जो पांच हजार है वो भरने की जरूरत नहीं है। दूसरा और किसको, यदि आपकी कंपनी प्रोप्राइटरशिप है प्लस आपकी कंपनी में उद्यम रजिस्टर्ड है, उद्यम अपडेट है, और आप कास्ट के कैटेगरी में आते हो, एससी या एसटी में आते हैं, तो भी आपको ये पैसा नहीं भरना पड़ेगा, इसमें आपको छूट होगा। ये दो ऐसे कैटेगरीज हैं जहां पे आपको कॉजन मनी में EXEMPTION मिलता है, मतलब ये पैसा आपको भरने की जरूरत नहीं है। यदि आपको पता नहीं था और आपने भर दिया है तो आपको ये रिफंड भी मिल जाएगा, विद इन ए सेवन डेज के अंदर आपके अकाउंट में पैसा रिफंड आ जाएगा। कोई डाउट है किसी को इसमें से तो बताओ।
सर ये रिफंड ऑटोमेटिकली जनरेट होता है या इसके लिए हमें कुछ?
नहीं नहीं, आपको अप्लाई करना पड़ता है।
ओके।
ये सभी प्रोसेस अभी बताऊंगा, फिलहाल हम इसके रूल्स एंड रेगुलेशन बता रहे हैं। बोलिए, कोई डाउट है यहाँ तक में?
सर ये सर ये प्रोप्राइटरशिप के अलावा प्राइवेट लिमिटेड एलएलपी में सबको मैंडेटरी होता है।
हाँ बोलिए। हाँ, उसमें मैंडेटरी होता है। और एक बात है, यदि आपका टर्नओवर एक करोड़ से ज्यादा है तब भी मैंडेटरी है, वन सीआर तक के लिए ऑप्शनल है।
Thank you.
और एक को ऑप्शनल है, पता है क्या किसको? और एक को नहीं भरना पड़ता यदि आपका टर्नओवर 500 करोड़ से ऊपर है, 500 करोड़ से ऊपर।
सर अभी अगर अभी हम लोगों का न्यू रजिस्ट्रेशन है और टर्नओवर कुछ भी नहीं है तो इसमें भरना पड़ेगा?
हाँ हाँ, तो मैंने क्या बोला, मैंने ऐसा बोला इस क्लॉज में, मेरे क्लॉज को बराबर से ध्यान से उतना ही सुनो। यदि कंपनी का ओनर फीमेल है या कास्ट में है और उद्यम अपडेटेड है तो भरना नहीं पड़ेगा, बाकी सबको भरना पड़ेगा।
अच्छा ठीक।
सर टर्नओवर वन सीआर के ऊपर होगा तो भरना पड़ेगा ना? Okay sir.
Turnover one CR के ऊपर होगा तो दस हजार भरना पड़ेगा।
प्रोप्राइटरशिप फीमेल और एमएससी में होगा तो, राइट?
हाँ, तो फिर आपको भरना नहीं पड़ेगा। क्लियर है यहाँ तक? चलिए, तो कैसे हम लोग करते हैं वो लेता हूँ। भरना कैसे है, तो डैशबोर्ड में जाओ, यहाँ पे क्लिक करो, डैशबोर्ड में मैनेज कॉजन मनी अकाउंट यहाँ क्लिक करना है। जैसे यहाँ क्लिक करेंगे आपको यहाँ तीन बैंक का ऑप्शन आएगा। क्या क्या बैंक रहेगा वो? एक्सिस, एचडीएफसी और आईसीआईसीआई, ये तीन बैंक रहेंगे। कौन सा? एक्सिस, एचडीएफसी और आईसीआईसीआई। आप तीनों में से कोई भी ऑप्शन चूज कर सकते हैं। पर देखो पेमेंट करने का तरीका भी तीन ही है, एक आरटीजीएस, एक एनईएफटी और एक नेट बैंकिंग। ठीक है, ये तीन तरीके से पे कर सकते हैं। यदि आपने एक्सिस चूज किया, यदि आपने एक्सिस को चूज किया तो आपको तीनों ऑप्शंस मिलेंगे, आरटीजीएस भी मिलेगा, एनईएफटी भी मिलेगा और नेट बैंकिंग से भी पे कर सकते हैं डायरेक्ट। डायरेक्ट यहाँ पोर्टल ओपन होगा और नेट बैंकिंग के पोर्टल से आप डायरेक्टली पे कर सकते हैं। पर आपने यदि एचडीएफसी और आईसीआईसीआई चूज किया, ये दोनों में से कोई और ऑप्शन चूज किया, तो आपके लिए दो ऑप्शंस की जगह एक ही ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे। क्या क्या? आरटीजीएस और एनईएफटी। नेट बैंकिंग का ऑप्शन निकल जाएगा।
नेट बैंकिंग से फिर भी पे कर पाएँगे, वहाँ पे मोबाइल ऐप पे या फिर नेट बैंकिंग में जाके पहले आपको बेनिफिशियरी ऐड करना पड़ेगा, और एक्सिस में विदाउट बेनिफिशियरी भी आप पेमेंट कर पाएँगे। और जरूरी नहीं कि आपके पास नेट बैंकिंग एक्सिस का ही होना चाहिए, दूसरे किसी भी बैंक का नेट बैंकिंग होगा तो भी आप डायरेक्टली पे कर पाएँगे विदाउट बेनिफिशियरी ऐड करके। ये फैसिलिटी सिर्फ और सिर्फ आपको एक्सिस में ही मिलेगा, बाकी दूसरा कहीं नहीं मिलेगा। और एक बार आपने चूज कर लिया, अब मैं इसको बदलना चाहूँ तो मैं बदल भी नहीं सकता। बोलिए, यहाँ तक मैं किसी को कुछ पूछना है, कोई डाउट्स है?
सर अगर गलत इसमें कॉजल मनी अगर नहीं भरते हैं तो जेम हमें नोटिफाई करता है?
नोटिफाई नहीं करेगा, आप जेम पे कोई काम नहीं कर पाएँगे। काम करते जाएँगे आपको बता रहेगा आपका कॉजन मनी पे नहीं किया है, तब तक नहीं कर काम नहीं कर पाएँगे जब तक आप कॉजन मनी नहीं भरेंगे।
हम्म, ठीक।
ठीक है, चलिए तो नेक्स्ट आते हैं। तो मैंने यहाँ पे बैंक चूज कर लिया, आप भी चूज कर लेंगे एक्सिस। फिर आपको यहाँ पे बताएगा थ्रेशोल्ड लिमिट कितना है, तो मुझे यहाँ पे जीरो बता रहा है। क्यों बता रहा है मुझे जीरो? मुझे जीरो क्यों बता रहा है? क्योंकि मेरा कंपनी का ओनर फीमेल है, मेरी कंपनी प्रोप्राइटरशिप है और मेरे पास उद्यम भी अपडेट है। देखो उद्यम के सामने ग्रीन है, मतलब ये भी अपडेटेड है, इसलिए मुझे जीरो बता रहा है। मुझे कितना बता रहा है? जीरो, क्योंकि मैं एग्जम्पशन कैटेगरी में हूँ, इसलिए मुझे जीरो है। तो मुझे जी-, फिर मुझे पे करने की जरूरत नहीं है। यदि मुझे भरना ही नहीं है, जीरो है, तो मुझे बैलेंस भी रखने की जरूरत नहीं। पर यदि मुझे यहाँ पे आता लिखा हुआ पांच हजार, तो फिर मुझे थ्रेशोल्ड लिमिट यदि यहाँ पे लिखा हुआ आता कि आपको फाइव थाउजेंड लगेगा, तो मुझे फिर फाइव थाउजेंड पे करना पड़ता। पे कैसे करेंगे? देखो ये जेम में यहाँ का एक बहुत एरर है, समझे क्या? तो ये बार बार आपको एरर दे सकता है। देखो ये घूम रहा है, मतलब ये एरर जनरेट करने वाला है। और आप यदि यहाँ पे अभी पे करना चाहेंगे तो पे नहीं होगा, क्योंकि ये घूम रहा है, ये एरर जनरेट करेगा। हाँ, ऐसा मैसेज आना चाहिए, तो अब आपका एरर जनरेट नहीं करेगा। तो पे कैसे करेंगे? यहाँ से जनरेट चलान, तो एक नया टैब खुलेगा। मेरे पास यहाँ पे दोनों ऑप्शन है, ऐड चलान और नेट डाउनलोड चलान और ऐड फंड। ये ऐड फंड का ऑप्शन सिर्फ एक्सिस बैंक में आएगा, तो मैं ऐड फंड पे क्लिक करता हूँ। कितना पे करना है मुझे? फाइव थाउजेंड। तो five thousand and pay. Terms and condition को एक्सेप्ट करेंगे। और आपका बैंक किसमें है, कौन सा बैंक में आपका नेट बैंकिंग है। मान लो मेरा एक्सिस में नहीं है, दूसरे बैंक में है, तो अदर बैंक में क्लिक करेंगे।
कोई भी बैंक का ऑप्शन चूज करो जहाँ आपका नया है ऑप्शन। मान लीजिए मेरा कर्नाटका बैंक में, तो कर्नाटका बैंक चूज कर लिया। बहुत सारे बैंक है, किसी भी पंजाब नेशनल बैंक है, आरबीएल है, सरस्वत है, स्टेट बैंक है, यूको बैंक है, सभी बैंक अप्रोक्सीमेटली बहुत सारे बैंक है कि जो भी बैंक में आपके पास है, है ना। बैंक ऑफ महाराष्ट्र में, तो बैंक ऑफ महाराष्ट्र चूज कर लिया। मोबाइल नंबर डाल दीजिए, ईमेल आईडी डाल दीजिए और पे नाउ पे क्लिक कर दीजिए। बैंक ऑफ महाराष्ट्र का आपका पोर्टल ओपन हो जाएगा। वहाँ पे आपका क्रेडेंशियल डालिए, रिटेल हो या कॉर्पोरेट रिटेल, तो यहाँ पे अपना क्रेडेंशियल डालिए, लॉगिन कीजिए और पे कर दीजिए। जैसे ही पे कर देंगे फिर आप अपडेट बैलेंस पे क्लिक कीजिए, आपका यहाँ पाँच हजार, यहाँ पर भी फाइव थाउजेंड डिस्प्ले होना चालू हो जाएगा और जेम पे आप काम कर सकते हैं। ये कब पॉसिबल है? ओनली एक्सिस में। यदि एक्सिस छोड़ के दूसरा रहा तो फिर क्या? तो उसके लिए आपको जान, फिर यहीं पर जाना है, जनरेट चालान, और आपको अब चालान डाउनलोड करना है। उसमें आपको पूरा डिटेल्स आ जाएगा और फिर आपको नेट बैंकिंग अपना ओपन करना है, वहाँ पे बेनिफिशरी ऐड करना है, ऐड करने के बाद वहाँ पे पे करना है। जब पे कर लेंगे उसके बाद आप इसको अपडेट बैलेंस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली बैलेंस आ जाएगा। यहाँ पे एक्सिस में बेनिफिशरी ऐड करने की जरूरत नहीं है, बाकी जगह से करेंगे तो बेनिफिशरी आपको ऐड करना पड़ेगा, सिर्फ इतना ही प्रॉब्लम है, पर आप पे किसी से भी कर सकते हैं। क्लियर है या कोई डाउट से तो बताओ।
सर जो अकाउंट नंबर शो कर रहा है तो हम डायरेक्ट बैंक जाके एनईएफटी कर दें इसमें।
हाँ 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 कर सकते हैं इस अकाउंट में। जल चालान जनरेट करेंगे, इसलिए मैं चालान जनरेट कर रहा था, ये जेम का एरर की वजह से नहीं हो रहा है, हो जाता है यहाँ पे एरर आएगा, ऐसा एरर आएगा तो नहीं आएगा, याद रखो एकदम फ्रेश आना चाहिए, एरर नहीं आना चाहिए। ये एरर मैसेज, ये जेम का एरर का प्रॉब्लम है, तो यहाँ दो चार बार पाँच बार रिफ्रेश करेंगे तो आपको ऐसा जनरेट बराबर आएगा। तो फिर यहाँ से जनरेट चालान करके आप पे कर सकते हैं।
सर
हाँ बोलिए।
सर अभी आपके केस में कोयल एंटरप्राइजेस है, वुमेन है, एमएसएमई है, लेकिन अगर आपका टर्नओवर वन सीआर के अबव होता तो यहाँ पे फाइव थाउजेंड दिखा या ten thousand?
हाँ तो फिर फाइव आपको दस हजार डिपॉजिट करना पड़ता, पाँच हजार नहीं,
Okay, ten thousand, okay.
Ten thousand. बोलिए और कोई डाउट है? और यदि आपका यहाँ पे थ्रेशोल्ड लिमिट जीरो हो गया है या फिर आप एग्जाम्पशन कैटेगरी में हो और फिर भी यहाँ पे पाँच हजार दिखा रहा है, तो यहाँ एक ऑप्शन है रिकैलकुलेट थ्रेशोल्ड, इस पे क्लिक कर दो तो ऑटोमेटिकली थ्रेशोल्ड लिमिट जीरो हो जाएगा। और यदि आपने पे कर दिया है, ये जीरो बता रहा है और ये पाँच हजार बता रहा है, तो आप यहाँ पे विड्रॉल एक्सेस फंड पे जाके आप अपना पैसा विड्रॉल भी कर सकते हो। या फिर आपने गलती से एक बार के जगह दो बार पेमेंट कर दिया, थ्रेशोल्ड लिमिट पाँच हजार है और अवेलेबल बैलेंस दस हजार हो गया, इससे ज्यादा हो गया, तो ये जो पाँच हजार का एक्स्ट्रा अमाउंट है वो आप विड्रॉल कर सकते हैं।
क्लियर है कॉजन मनी के बारे में? कोई डाउट्स है तो बताओ कॉजन मनी तक में किसी को। ये एरर आया तो काम नहीं करेगा, आपको बार बार ये जेम का है, ये गवर्नमेंट की पोर्टल है, तो आपको इसकी आदत डाल लेना है, थोड़ा एक दो बार रिफ्रेश करते रहना पड़ेगा जब तक ये प्रॉपर काम ना करे। बोलिए यहाँ तक में किसी को कुछ पूछना है, कोई डाउट्स है तो बताओ। हाँ अब होगा, देखो अब यदि मैं जनरेट चालान पे क्लिक करूं तो मुझे अब यहाँ पे नया टैब खुलेगा और यहाँ से मैं चालान डाउनलोड कर पाऊंगा। अब फाइव थाउजेंड डाल डाउनलोड चालान, अब देखो चालान डाउनलोड हो गया। अब मुझे डिटेल्स आ जाएगा, किसके नाम से पे करना है, अकाउंट नंबर क्या है, आईएफएससी कोड क्या है। बस इस नाम से बेनिफिशरी ऐड करो आपके नेट बैंकिंग में और इसमें पे कर दो। पे कर देंगे, थोड़ा देर के बाद अपडेट बैलेंस पे क्लिक करो, यहाँ पे पांच हजार अपडेट हो जाएगा। तो आप पे कैसे भी कर सकते हैं। एक्सिस बैंक में ज्यादा फैसिलिटी अवेलेबल है, बाकी में थोड़े से कम। मैंने बेनिफिशरी ऐड करके कर सकते हैं, ऐसा कुछ भी।
सर मैंने अभी जिसे अकाउंट नंबर शो कर रहा था ना मेरा, जो सी एम डी जेम करके,
हाँ हाँ
सर मैंने इसको पेमेंट अभी हाल फिलहाल एक दो दिन पहले किया है, मतलब चेक के थ्रू।
हाँ हाँ
हालांकि पेमेंट तो अभी क्लियर नहीं हुआ है, लेकिन ऐसे ही मैंने बैंक में सबमिट किया है,
हाँ,
मतलब बिना जनरेट चालान किए हुए। तो यहाँ ऊपर एक का
कोई प्रॉब्लम हो सकता है। यदि ये आपका हो गया, चला गया, आपने सब कुछ बराबर डाला है तो अपडेट अपडेट बैलेंस पे जब वो हो जाएगा तो अपडेट बैलेंस पे क्लिक करना हो जाएगा, और नहीं तो आपको रिटर्न आ जाएगा। ये हो गया प्रॉपर प्रोसेस।
ओके, क्योंकि अकाउंट नंबर जो है सर उसका सिर्फ नंबरिंग नहीं था।
आपको नहीं जाते तब तक आपका हो जाता काम। यदि आप खुद ही बेनिफिशरी ऐड करके यहाँ पे पेमेंट कर देते तो आज यदि सुबह करते हैं तो शाम तक ये अपडेट होके बैलेंस आ भी जाता है, कहीं आपको जाने की जरूरत नहीं थी।
Okay sir.
चलो, कोई डाउट है किसी को, कुछ पूछना है? ठीक है, तो हम लोगों ने आज आपका अकाउंट बना दिया, प्रोफाइल अपडेट करना सीख लिया और कॉजन मनी के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन, मतलब मेरा प्रोफाइल आज हम लोगों ने बना लिया। यदि मेरा नया अकाउंट कंपनी है, नया अकाउंट जेम पे बनाना है तो पूरा काम हम लोगों ने आज कर लिया, इतना कर लिया। अब कल से हम लोग मेन काम चालू करेंगे। कल से हम लोग प्रोडक्ट लिस्टिंग करना चालू करेंगे। तो कल के क्लास में हम लोग क्या देखेंगे? प्रोडक्ट को लिस्टिंग करना, प्रोडक्ट लिस्टिंग करना और सर्विस लिस्टिंग करना। तो प्रोडक्ट लिस्टिंग करने के तीन तरीके हैं, क्या क्या? पेयर, क्लोन एंड न्यू। तो उसमें से हम लोग सिर्फ और सिर्फ हम लोग अभी कौन सा देखेंगे? पेयर करना। ये वाला जो फर्स्ट पार्ट है, यही पार्ट हम लोग कल की क्लास में कवर करेंगे और सर्विस लिस्टिंग करना कवर करेंगे। क्लोन और नया थर्ड डे के लेक्चर में कवर करेंगे, क्योंकि पेयर एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल करेगा। ये अच्छे से सीखोगे तो आप एल वन डायरेक्ट परचेज करना सीख जाओगे, कोई भी ऑर्डर आपको काम करने में अच्छा रहेगा, मतलब इजीली आपको ऑर्डर मिल सकता है। तो इसीलिए हम इसको ज्यादा टाइम देंगे, पेयर आपको एकदम प्रॉपर वे से सिखाएंगे। ये कल के लेक्चर में हमारा कवर होगा।